हाँ जी, <clears throat> गुड इवनिंग, कैसे हो आप लोग? तो आज जो है CA Final में, CA Final में डिस्कशन करने जाएँगे, अ, रिवीजन, और रिवीजन रहेगा पोर्टफोलियो मैनेजमेंट। डिमांड भी थी बच्चों की रिवीजन के लिए, और पोर्टफोलियो मैनेजमेंट एक इम्पॉर्टेंट चैप्टर है। इस बार जो रिवीजन हो रहा है पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का, उसमें टारगेट कुछ और ही है। मतलब सर कहना क्या चाहते हो? कहना ये चाहता हूँ कि जो रे-, रिवीजन करवा रहा हूँ उसमें मैं कोई सेलेक्टेड क्वेश्चंस नहीं करवा रहा हूँ। सर सेलेक्टेड क्वेश्चंस की लिस्ट मैं आपको दे दूँगा, मैं पूरे क्वेश्चंस रिवीजन करवा रहा हूँ। हाँ, जहाँ मुझे ऐसा लगेगा, इट मीन्स जो आपको नोट्स दिए जा रहे हैं, नोट्स कहाँ मिलेंगे आपको? इस, अ, चैनल के, अ, सॉरी, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको नोट्स मिल जाएँगे, Revision Notes, और उसमें कोई क्वेश्चन छूटा नहीं है। इट मीन्स आपको सारे ही क्वेश्चंस दे दिए। हालाँकि जब मैं रिवीजन करवाऊँगा तो मैं ये बताते हुए चलूँगा कि ये सिमिलर क्वेश्चन है, चाहो तो आप प्रैक्टिस कर लेना। ठीक है जी, टारगेट फिक्स है, टारगेट ये है कि हम कोई क्वेश्चन नहीं छोड़ेंगे। ठीक है, इट मीन्स अभी तक जो चलता था सर सेलेक्टेड क्वेश्चन पे रिवीजन चलता था कि यस, अभी सेलेक्टेड क्वेश्चन पे नहीं होगा, पेपर से आपको समझ में आ गया होगा जिस जो इस अटेम्प्ट में आया था। ठीक है, दूसरा, जिन्होंने मुझसे एग्जाम ओरिएंटेड क्लास ले रखी है या फिर जिन्हों का, जिनका रेगुलर चल रहा है, जो 17 अप्रैल से बैच स्टार्ट हुई है, जिनका मई 2024 में अटेम्प्ट है, उन लोगों के लिए भी ये एप्लीकेबल है as it is. It means उन लोगों को, अ, इसका प्रिंट आउट नहीं निकालना, जो डिस्क्रिप्शन में दिया है उसका प्रिंट आउट नहीं लेना है, आपको अपनी कॉपी सामने रखने हैं, आपको अपनी बुक सामने रखने हैं और मेरे साथ साथ रिवीजन करते हुए चलना है। ठीक है, जहाँ जहाँ मुझे लगते जाएगा कि ये एग्जाम्पल काम का नहीं है, ये कॉन्सेप्ट बनाने के लिए हम आगे चलते जाएँगे, वो आगे आगे समझ में आते जाएगा। टोटल पोर्टफोलियो मैनेजमेंट के 3 पार्ट हो गए। हाँ, एक साथ 5-6 घंटे की क्लास, 5 घंटे की क्लास मैं आपको देना भी नहीं चाहता। पहला पार्ट आज होगा, फिर अगला पार्ट आएगा, अगले ही दिन आएगा, चिंता ना करो। और उसके बाद मतलब 3 पार्ट में मैं पोर्टफोलियो मैनेजमेंट कवर करूँगा। ठीक सर, क्या होता था पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, क्या होता था वो आपको मालूम है, मैं काम की बात करूँगा। पोर्टफोलियो मैनेजमेंट मैंने कहा पोर्टफोलियो मैनेजमेंट हम टोटल मिलाकर आ, कितने पार्ट में कवर करेंगे? वीडियो आएँगे तीन पार्ट्स में। कंप्लीट कवरेज रहेगा। कंप्लीट कवरेज का मतलब कॉन्सेप्ट्स विथ सारे क्वेश्चंस सारे क्वेश्चंस। तो पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में याद करो बच्चों हमने क्या किया था। एक तो पढ़ा था मॉडर्न पोर्टफोलियो थियोरी एमपीटी, पहले वही करेंगे। किसने लिखा था इस थ्योरी को? जिसने लिखा था उसका नाम था मार्कोविट्स, ठीक। दूसरा कैपिटल मार्केट थियोरी या सीएपीएम। तो टारगेट ऐसा रहेगा कि पहला आज का वीडियो इस पे रहेगा मॉडर्न पोर्टफोलियो थियोरी पे, दूसरा वीडियो रहेगा कैपिटल एसेट प्राइसिंग मॉडल, क्योंकि इसमें सिस्टमैटिक रिस्क, अनसिस्टमैटिक रिस्क बहुत कुछ आएगा, और तीसरा और लास्ट प्राइस लास्ट पार्ट इन दोनों पे रहेगा जिसका नाम है एपीटी, उसके एक दो ही क्वेश्चन है, और पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग। टारगेट ये है कि क्लासेस जो थी वो करीब करीब थर्टी फाइव पैंतीस से चालीस घंटे की क्लासेस है, और टारगेट ये है कि क्योंकि सारा ही हमको कवर करना है तो चालीस घंटे की क्लासेस को हम पाँच घंटे में पोर्टफोलियो मैनेजमेंट कवर करने की कोशिश करेंगे, तीनों पार्ट मिलाकर। तो स्टार्ट करें। यस, मैं पूरी तरह से कॉन्सेप्ट पे नहीं जाऊँगा क्योंकि कॉन्सेप्ट आता है आपको, ठीक है। तो आज का टारगेट पूरा करते हैं जिसका नाम है मॉडर्न पोर्टफोलियो थियरी। कौन लिखा था सर? सर मार्कोविट्ज लिखा था। क्या बोलता था मार्कोविट्ज? सर पोर्टफोलियो का मतलब होता है एक जगह पैसा लगाना, एक जगह इन्वेस्टमेंट करना कि अलग-अलग स्टॉक्स में पैसा, अलग-अलग, तो अलग-अलग स्टॉक्स में पैसा लगाना सही है, यस, पर मार्कोविट्ज बोलता है कि सिर्फ अलग-अलग स्टॉक में पैसा लगाने से नो डाउट आपका रिस्क कम हो जाएगा, लेकिन और एक बात है, लगाए तो कौन से स्टॉक में पैसे लगाए? आपने बोल दिया, हमने सुन लिया कि ठीक है अलग-अलग स्टॉक में बड़े सारे स्टॉक्स पड़े हुए हैं मार्केट में, अलग-अलग स्टॉक में लगाना मतलब कि सब में लगा दे। तो मार्कोविट्ज का कहना नहीं, हमारे पास एक टेक्निक है, और सुनो क्या टेक्निक है। बोले मान लो आप दो ऐसे स्टॉक्स में पैसा लगाना जिसका आपस में रिलेशनशिप नेगेटिव है, और मैंने ये एग्जांपल के साथ समझाया था, मैं मार्कोविट्ज की बात कर रहा हूं, एक बार बेस बनेगा फिर आगे चलेंगे। मतलब सर क्या कहना चाहते हैं? वो ये कहना चाहता था कि ये एग्जाम्पल आपके स्टडी मैट में भी है, उसमें ये लिखा था कि मान लो आने वाले साल में दो ही सीजन पॉसिबल थे, या तो जबरदस्त ठंड पड़ने वाली पूरे साल भर, या तो गर्मी पड़ेगी, कुछ भी हो सकता है। और उनका ये कहना था कि अगर ठंड पड़ी, बहुत जबरदस्त ठंड पड़ी, तो गर्म कपड़े बिकेंगे, हाँ सर जबरदस्त बिकेंगे, तो हमें ना गर्म कपड़ों के जो बिजनेस है ना उसमें पैसे लगा देना चाहिए। लेकिन ठंड पड़ी तो सॉरी, गलत बोल दिया था। अगर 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 बहुत ज्यादा ठंड पड़ी तो गर्म कपड़े, लेकिन अगर गर्मी पड़ी तो, तो यार गर्मी पड़ी तो एसी चलेगा, हाँ तो सर एसी वाला जो भी कंपनी होगी वो, हाँ। और गर्मी पड़ी तो क्या होगा सर, आइसक्रीम बिजनेस में भी पैसा कमाएँगे, यस। तो मार्कोविट्ज का ये कहना था कि भाई एक काम करो, आपको खुद को नहीं मालूम ना कि आने वाले साल में ठंड पड़ने वाली है कि गर्मी पड़ने वाली है, तो एक काम करो दोनों में पैसा लगा दो, आइसक्रीम में भी लगा दो और उलन क्लॉथ में भी लगा दो, दोनों के बीच में रिलेशनशिप क्या होना चाहिए, नेगेटिव। इंपॉर्टेंट क्या था? इंपॉर्टेंट ये था कि मार्कोविट्ज बोलता था कि दो ऐसे स्टॉक में पैसा लगाइए जिसमें आपस में रिलेशनशिप नेगेटिव है, या तो गर्मी पड़ेगी या तो ठंड पड़ेगी, कुछ ना कुछ तो चलेगा ही, रिस्क तो खत्म हो जाएगा, that's it. तो अगर मैं कहूँ पूरे मार्कोविट्ज सारी कहानी नहीं सुना सकता क्योंकि टारगेट है हमारा एग्जाम। तो मार्कोविट्ज भाई साहब बोलता है, नाम मॉडर्न पोर्टफोलियो किसने लिखा था, मार्कोविट्ज। और मार्कोविट्ज ने क्या बोला है कि पोर्टफोलियो क्या है, बोले पोर्टफोलियो क्या है सर, बंडल ऑफ सिक्योरिटीज है, ठीक है, एक से ज्यादा स्टॉक में पैसा लगाना। टारगेट क्या है, टारगेट बस एक ही है, रिस्क को रिड्यूस करना, रिस्क रिडक्शन, ठीक है जी। और उनके हिसाब से क्या है, बोले अगर आप एक से ज्यादा स्टॉक में पैसे लगाते हो तो क्या रिस्क कम हो जाएगा? यस, डाइवर्सिफिकेशन करोगे तो रिस्क कम हो जाएगा। और पर डाइवर्सिफिकेशन डिपेंड किस पे है, कोरिलेशन। और जितना कोरिलेशन मतलब रिलेशनशिप, और रिलेशनशिप क्या होना चाहिए, नेगेटिव, दोनों स्टॉक अलग-अलग मूवमेंट होना चाहिए, तब बोले आपका रिस्क कट जाएगा। डिटेल में डिस्कशन मालूम है, इस लाइन पर कम से कम हमारा एक घंटे डिस्कशन हुआ था, एक घंटे से ज्यादा, ठीक है। तो मार्कोविट्ज के हिसाब से दो ऐसे स्टॉक में पैसा लगाना है जिसका आपस में मूवमेंट नेगेटिव, मतलब एक बढ़ेगा तो दूसरा कम होगा, तो दोनों में हमने थोड़ा-थोड़ा पैसा लगा दिया, टारगेट यही है। पर इसके लिए हमको उस स्टॉक का रिटर्न तो पता लगाना पड़ेगा ना यार। अगर मैं कहता हूं रिलायंस में पैसा लगाना, चलो डिसाइड कर ले कि रिलायंस में पैसा लगाना और एक स्टॉक में पैसा लगाना, जिस हालांकि उस स्टॉक का रिलायंस के साथ नेगेटिव कोरिलेशन है, मानता हूं, पर रिलायंस कितना परसेंटेज कमा कर देगा ये कैसे पता लगेगा? एक ही तरीका है, कितना परसेंटेज कमा कर देगा। फ्यूचर की बात करो, एस्टिमेटेड रिटर्न कैसे निकालेंगे? एक ही तरीका, जो पास्ट में हुआ है वही फ्यूचर में होगा।
काश कोई मुझे बता दे कि रिलायंस ने पहले साल कितना कमाया था, पहले पिछले पाँच साल का रिटर्न बता दे, किसी साल बीस परसेंट, किसी साल पच्चीस, किसी साल तीस, किसी साल बारह परसेंट, उन सबको जोड़ लेंगे, उसका एवरेज करेंगे और एवरेज निकालोगे, वही तो फ्यूचर का रिटर्न आएगा ऑन एन एवरेज। सर तो कम ज्यादा नहीं हो सकता कि हो सकता है, डेविएशन भी हो सकता है, वो भी सीखेंगे। ठीक है, टारगेट क्या है? टारगेट ये है कि काश मुझे ब-, कोई बता दे कि रिलायंस का फ्यूचर में कितनी कमाई देने वाला आने वाले साल में, और कोई ये भी बता दे कि यार उसमें कम ज्यादा भी तो हो सकता, तो कितना कम ज्यादा हो सकता है, ये सिखाना। It means हमको क्या सीखना है? हमको सीखना है expected return and risk of, पहले बात किसकी करेंगे? सिंगल स्टॉक। पहले पोर्टफोलियो की तो बात ही नहीं हो रही है, पहले बात हो रही है सिंगल स्टॉक, एक एक स्टॉक में कितना पैसा लगाना। तो उसके लिए सबसे पहले on the basis of past data, past data दिया रहेगा, उसके बेसिस पे हमें एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना। मतलब सर, मतलब मुझे पिछले पांच साल का रिटर्न चाहिए, समझा रहा हूं मैं, समझाते हुए चलूंगा। और पिछले पांच साल का कोई रिटर्न बता दे, एक दो तीन चार पांच, पिछले पांच साल का कोई रिटर्न बता दे तो सबको जोड़ लूंगा, डिवाइडेड बाय फाइव कर दूंगा और ये फ्यूचर का रिटर्न आ जाएगा, है ना? हाँ बोलो ना यार। हाँ, पर दिक्कत क्या है, ये रिटर्न निकलता कैसे, रिटर्न निकलता कैसे? तो वो ऐसे निकलता है कि आज शेयर का प्राइस है 500, इससे पहले था साढ़े चार सौ, साढ़े चार सौ रुपए था जीरो में जब खरीदा था, और आज हो गया 500, और हमको डिविडेंड भी मिला 20 रुपए। तो बताइए हमारी कितने परसेंटेज की कमाई हो रही है फर्स्ट ईयर में, फर्स्ट ईयर से पहले सर साढ़े चार सौ रुपए था, यस, कितना हो गया 500, तो सर 50 रुपए की तो ये कमाई हुई, यस, और 20 रुपए की ये कमाई, तो टोटल मिलाकर हमारी 70 रुपया की कमाई हो रही है। कितना था शुरू में प्राइस सर? साढ़े चार सौ था, इंटू हंड्रेड, तो seventy divided by four fifty into hundred, percent आया 15.5%। ऐसे ही हम पिछले सालों की रिटर्न निकालेंगे। इसको, अ, जब म्यूचुअल फंड में जाओगे या होल्डिंग पीरियड रिटर्न भी बोलते थे, हालांकि ये होल्डिंग पीरियड रिटर्न नहीं है, ये एनुअल रिटर्न है। इस साल का ऐसी रिटर्न निकालेंगे, फिर इस साल का निकालेंगे, फिर इस साल का निकालेंगे और फिर उसका एवरेज करेंगे तो फिर आ जाएगा expect return. It means sir आप क्या कहना चाहते हो? मैं ये कहना चाहता हूं मुझे परसेंटेज में रिटर्न निकालना पड़ेगा। तो पास्ट डेटा दिया उसके बेसिस पे सबसे पहले मुझे एनुअल रिटर्न निकालना पड़ेगा। ठीक है, ठीक है सर, एनुअल रिटर्न सबसे पहले निकले। ठीक है सर, इसके बाद आगे चलें, एनुअल रिटर्न का फॉर्मूला देख ले कि यस, चेंज इन प्राइस दिख रहा है ना भाई, प्लस इनकम मतलब वही डिविडेंड डिवाइडेड बाय नीचे क्या लिखना है? बिगिनिंग प्राइस, या फिर आप बोल सकते हो P one minus P zero plus income divided by P zero into hundred, ठीक। और एक बार निकल गया एनुअल रिटर्न तो फिर हम क्या निकालेंगे? एक्सपेक्टेड रिटर्न, उन सबको ऐड कर देंगे, डिवाइडेड बाय फाइव कर देंगे। और एक बार एक्सपेक्टेड रिटर्न निकल गया तो उसके बाद क्या निकालेंगे? स्टैंडर्ड डेविएशन, जो कि मैं आपको समझा दूंगा, मैं अभी फॉर्मूले पे नहीं जाना चाहता, मैं समझा दूंगा। एग्जाम्पल से बात करते हैं। एग्जाम्पल नंबर वन, हाँ अच्छे से करना, एग्जाम्पल नंबर वन काम का है भाई। क्या बोल रहा है एग्जाम्पल? बोल रहा है ईयर दिया है 2001, 2002, 2003, 4, 5, क्लोजिंग प्राइस दिया है और डीपीएस का मतलब डिविडेंड पर शेयर दिया है। मुझे एनुअल रिटर्न निकालना है, मुझे अभी एक्सपेक्टेड रिटर्न या एवरेज रिटर्न नहीं निकालना, एनुअल रिटर्न निकालना। कैसे निकालें सर? 2001 का पहले प्राइस क्या था, पहले प्राइस क्या था ये नहीं मालूम, तो 2001 का कभी भी नहीं निकल सकता एनुअल रिटर्न। हमें स्टार्ट कहां करना पड़ेगा? 2002 से। तो 2002 में प्राइस कितना हो गया? 530। पहले कितना था? 500। तो बोलो प्राइस कितने से बढ़ा? सर प्राइस बढ़ा थर्टी रुपीज से। एक तो ये फायदा, डिविडेंड भी तो मिला सर। अब डिविडेंड कितना लेना होता है याद करो, यहां फंसे थे हम लोग, बीस रुपए लेना कि पंद्रह रुपए, यहां गलती हो सकती है। मैं मालूम है रिवीजन में बेसिकली किस चीज पर ध्यान दूंगा, मैं इस चीज पर ध्यान दूंगा कि आपसे क्या-क्या कहां-कहां गलती हो सकती है। मैं जानता हूं, मुझे जानता हूं कि आपने गलतियां किया है, बस वही समझाना कि आपसे कहां-कहां गलती हो सकती है। काफी सारे बच्चों से यहां गलती हो रही थी, जबकि मुझे इस साल का रिटर्न निकालना तो मुझे डिविडेंड बीस रुपए लेना है कि पंद्रह रुपए, इस साल का डिविडेंड लेना है पंद्रह रुपए। फिर जब मैं इस साल का रिटर्न निकालूंगा तो 550 माइनस 530 करूंगा, यार प्राइस कितने से बढ़ा, और डिविडेंड कितना लूंगा पच्चीस रुपए। ठीक है, इस तरह से एनुअल रिटर्न निकला जाएगा। तो इस बात से, इस एग्जाम्पल से हमें दो चीजें समझ में आई। पहली, कभी भी फर्स्ट ईयर का एनुअल रिटर्न निकल ही नहीं सकता क्योंकि इसके पहले का प्राइस नहीं मालूम। दूसरी बात कि डिविडेंड पर ध्यान देना, हमको इस साल का डिविडेंड लेना पड़ेगा। इस तरह से काम हुआ, 2002, 2003, 2004 और 2005 का एनुअल रिटर्न निकाला गया। तो बोलो कितने साल का एवरेज, एवरेज, अ, एनुअल रिटर्न निकाला गया सर? चार साल का। अब अगर कोई मुझे चार साल का रिटर्न बता दे और बोले कि बताओ फ्यूचर में क्या होगा, तो कैसे करूंगा? इसी को डिवाइडेड बाय फोर ही तो कर दूंगा, ठीक। तो वही करेंगे, लेकिन उसके लिए मैंने अगला एग्जाम्पल लिया, एग्जाम्पल नंबर टू।
एग्जाम्पल नंबर टू, ईयर दिया है 2001, 2, 3, 4, 5, 5 साल मैंने दे दिया और इस बार मैंने आपको एनुअल रिटर्न निकाल कर दे दिया है परसेंटेज में। याद रखना हमें परसेंटेज चाहिए, तो परसेंटेज में हमने एनुअल रिटर्न निकाल लिया। कैसे निकाला था ये पता है ना sir, P one minus P zero plus income divided by P zero. अब इसके बेसिस पे हमें निकालना पड़ेगा एक्सपेक्टेड रिटर्न और रिस्क, और रिस्क को हमने क्या नाम दिया था, स्टैंडर्ड डेविएशन। ठीक है सर, निकालना कैसे? कुछ नहीं भाई, सबको जोड़ लीजिए और डिवाइडेड बाय फाइव कर लीजिए। पर फिर भी प्रॉपर हम टेबल में करते थे, टेबल में हम रिटर्न भी निकालते थे, टेबल में हम रिस्क भी निकालते थे। तो ये देखो मैंने लिखा पाँच साल, और ये देखो मैंने एक्स को क्या लिखा, एक्स, एक्स, तो इन सबको ऐड कर लिया तो टोटल कितना आ गया 65। और फिर समेशन ऑफ, इसको बोलते हैं समेशन ऑफ एक्स, और समेशन ऑफ एक्स को एन से डिवाइड कर लिया तो ये आ गया 13%। इसको बोला जाता है एक्स बार, या इसको बोला जाता है मीन, या इसी को बोला जाता है एक्सपेक्टेड रिटर्न। ठीक है, यस सर। तो पास्ट को देखते हुए हमें ये लग रहा है सर कि on an average Reliance company future में 13% कमा कर देगी, पर पक्का 13% मिलेगा क्या? नहीं सर। क्या पक्का मिलेगा? नहीं सर, कम भी हो सकता है, ज्यादा भी हो सकता है। और पास्ट में हमने सोचा जरूर है पास्ट को देखकर कि 13% आया या आएगा, पर 10 भी तो आ सकता है, आ सकता है, क्योंकि पास्ट में 10 भी आया है। मतलब सर 3% कम भी आ सकता है या फिर 2% ज्यादा भी आ सकता है। यस, तो हम क्या करते थे, हम डेविएशन निकालते थे। डेविएशन का नाम क्या मैंने दिया, एक्स माइनस एक्स बार, कि यार कम भी आ सकता है ज्यादा भी आ सकता है, और जो डेविएशन निकालेंगे डिवाइडेड बाई क्या करेंगे, 5। तो वही मैंने किया, x minus x bar, x minus x bar, x minus x bar, दस माइनस तेरह तो माइनस थ्री आ गया, फिफ्टीन माइनस तेरह तो टू आ गया, इस तरह से। और फिर मैंने जब इसको निकाला और जब मैं इसका टोटल मारने गया तो जीरो आएगा, आप भी जानते हो, हाँ बीच का निकाला है आपने, कुछ माइनस कुछ प्लस, उन दोनों को जोड़ोगे तो जीरो ही आएगा ना यार। फिर क्या करते थे फिर यार, समस्या माइनस है, हाँ माइनस, तो सर माइनस को हटाना है तो क्या करते थे हम लोग को, इसको स्क्वायर कर देते थे।
तो x minus x बार को मैंने स्क्वायर कर दिया, three into three nine, two into two four, और इस तरह से जोड़ा तो टोटल आ गया 530। हालाँकि इसको परसेंटेज स्क्वायर लिखा जाता है, क्यों लिखा जाता है मैं समझा चुका हूँ, 530। पर ये टोटल कितने साल का है, पाँच साल का, तो इसको मुझे डिवाइडेड बाय किससे कर देना चाहिए, फाइव से कर देना चाहिए, तो इसको मैं डिवाइडेड बाय फाइव कर देता हूं, तो सर ये आ गया one zero six percentage square. Yes, one zero six percentage square. इसको क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है वेरिएंस, वेरिएंस बोला जाता है, वेरिएंस भी बोलते हैं, वेरिएंस, वेरिएंस बोला जाता है। पर इसमें तो स्क्वायर किया तो स्क्वायर रूट तो करना पड़ेगा, और इसको मैंने स्क्वायर रूट किया तो ये आ गया ten point two nine percent. This is standard deviation. तो ऐसा है कि थर्टीन परसेंट की कमाई होगी, बट दस परसेंट ऊपर भी आ सकता है और दस परसेंट नीचे भी आ सकता है। This is standard deviation. और क्या सर पक्का दस परसेंट ऊपर या नीचे आएगा? नहीं, ये भी किसको देखकर निकाला, ये भी पास्ट को। ऑन एन एवरेज दस परसेंट ऊपर हो सकता है, दस परसेंट नीचे हो सकता है। ठीक है, तो कुछ शब्द याद रखना पड़ेगा, ये शब्द याद रखना पड़ेगा। जैसे ही आप डिवाइडेड बाय फाइव करते तो ये जो शब्द आता है इसको क्या बोला जाता है, वेरिएंस, ये याद रखना पड़ेगा। और इसको स्क्वायर रूट कर देते तो इसको क्या बोला जाता है, स्टैंडर्ड डेविएशन। ठीक है, हाँ सर। अभी बात किसकी हो रही थी, अभी बात हो रही थी सिंगल स्टॉक। तो समझ में ये आया कि सर मान लो एक्सपेक्टेड रिटर्न आया थर्टीन परसेंट और मान लो स्टैंडर्ड डेविएशन टेन बोलने में तकलीफ हो रही थी, मान लो स्टैंडर्ड डेविएशन आया चार परसेंट। सर it means, इसका मतलब क्या है sir, it means Reliance will provide return कितना प्रोवाइड करेंगे, तेरह परसेंट। पर क्या हो सकता है, डेविएट हो सकता है सर चार परसेंट से, मतलब सत्रह परसेंट भी आ सकता है या नौ परसेंट भी आ सकता है। ठीक, तो अभी क्या क्या समझे हमने सर, अभी हम लोगों ने समझा एक्सपेक्टेड रिटर्न और स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना किस बेसिस पे, on the basis of past data. अब on the basis of probability, on the basis of past data को मालूम है क्या नाम दिया जाता है, उसको बोला जाता है एक्स पोस्ट डेटा। कभी आएगा ना तो घबराना मत, कहाँ गया भाई, ऑन द बेसिस, इसको बोला जाता है ex post data. Ex post data मतलब on the basis of past data, past year के हिसाब से। और प्रोबेबिलिटी के हिसाब से निकालना हो तो इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं एक्स एंटी डेटा।
कभी भी ये शब्द आएगा तो टेंशन मत लेना। एक्स एंटी का मतलब होता है on the basis of probability, anticipation वगैरह मैंने बहुत कुछ समझाया। सर इसमें कैसे निकाला जाता है? इसमें कुछ नहीं निकाला जाता, इसमें प्रोबेबिलिटी दी थी, बोले पास्ट का छोड़ो ना यार, पास्ट में क्या हुआ था, रिलायंस कितना, वो छोड़ दो। बोले हम बता रहे इकोनॉमी क्या हो सकता है, इकोनॉमी बूम हो सकता है। हमने कहा इकोनॉमी बूम होगा तो रिलायंस भी ज्यादा कमाएगा। हाँ इकोनॉमी बूम, तो क्या चांसेस है, क्या प्रोबेबिलिटी की इकोनॉमी बूम होगा? बोले फिफ्टी परसेंट हो सकता है ना। तो इस तरह से प्रोबेबिलिटी की इकोनॉमी क्या होने वाला है अगले साल, तो उसके हिसाब से प्रोबेबिलिटी दिया रहेगा, तो प्रोबेबिलिटी के हिसाब से रिटर्न दिया रहेगा, तो हम एक्सपेक्ट रिटर्न निकालेंगे। ठीक है तो सर वो कैसे निकालेंगे, अभी भी मैं फॉर्मूले पे नहीं जा रहा हूँ कि एग्जाम्पल ले रहा हूँ। एग्जाम्पल नंबर थ्री तैयार हो? हाँ सर। तो एग्जाम्पल नंबर थ्री में ध्यान से देखना क्या दिया हुआ है, प्रोबेबिलिटी, और क्या दिया है, रिटर्न, और आपको क्या निकालना, एक्सपेक्ट रिटर्न और रिस्क। ठीक है, ठीक है सर। अब हमको बनाना टेबल ही है, तो टेबल जब बनाओगे तो सबसे जो पहला कॉलम रहेगा वो रहेगा प्रोबेबिलिटी, और ये लिखना, ये प्रोबेबिलिटी लिखोगे, पहले कॉलम में आ जाएगा प्रोबेबिलिटी। और आप भी जानते हैं प्रोबेबिलिटी का टोटल क्या होता है, वन, और फिर ये रिटर्न लिख लोगे जिसको बोला जाता है एक्स, पच्चीस परसेंट, पंद्रह परसेंट, दस परसेंट, पाँच परसेंट। ठीक है, ठीक है, प्रोबेबिलिटी हो गया, एक्स हो गया। अब सुनोगे ध्यान से बच्चों, इसको डिवाइडेड बाय फोर मत कर देना, प्लीज ध्यान दोगे, डिवाइडेड बाय फोर नहीं कर सकते। हम कह रहे हैं कि यार 25 परसेंट की कमाई होगी, इस बात की प्रोबेबिलिटी कितनी है, पॉइंट टू फाइव, तो 25 इंटू पॉइंट टू फाइव तो यह आ जाएगा सिक्स पॉइंट टू फाइव। पंद्रह परसेंट की कमाई हो सकती है, इस बात की प्रोबेबिलिटी है पॉइंट थ्री जीरो, तो ये आ जाएगा, ये, ये आ जाएगा, प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा मेरा एक्सपेक्टेड रिटर्न कितना, फोर्टीन परसेंट। इसी को क्या बोला जाता है, एक्स बार। क्या गलती होती है बच्चों से, मैं बता दे रहा हूं अभी कि यहाँ क्या गलती होती है। सर गलती ये होती है कि फोर्टीन करके फिर डिवाइडेड बाय फोर कर देते। डिवाइडेड बाय फोर करना ही नहीं है सर, जब भी प्रोबेबिलिटी दिया डिवाइडेड बाय एन कभी नहीं होगा। ठीक है, ठीक।
तो ऑन एन एवरेज कितने परसेंट की कमाई हो रही है? फोर्टीन परसेंट की। क्या पक्का फोर्टीन होगी? नहीं सर, ट्वेंटी फाइव भी हो सकती है, यस, फिफ्टीन भी हो सकती है, यस। तो अब मुझे क्या करना, डेविएशन निकालना पड़ेगा। डेविएशन का मतलब x माइनस एक्स बार। और यहाँ सबसे ज्यादा गलती होती है बच्चों की, ध्यान दोगे आपको पता भी नहीं लगेगा एग्जाम में आप गलती करके आओगे। एक्स ये नहीं है, एक्स ये है, ये है, it means मुझे करना है ट्वेंटी फाइव माइनस फोर्टीन, ये आएगा, ठीक है। मुझे करना twenty five minus fifteen minus fourteen. क्या करते हैं बच्चे लोग, आप लोग क्या करते हो मैं आपको बता रहा हूं, आप लोग क्या करते हो, हाँ आप लोग this minus this कर देते हो, वही खेल गलत गड़बड़ हो जाता है। पोर्टफोलियो में मैंने देखा, जब टेस्ट पेपर चेक करता हूँ तो मुझे समझ में आता है कि पता भी नहीं लगता आपको कि क्या गलतियां हो जाती है, ठीक। तो याद रखना इसको x fifteen minus fourteen, ten minus और ये करके ये आ गया एक्स माइनस एक्स बार। और मैंने कहा कि इसका जब एवरेज करोगे तो क्या आएगा, जीरो, है ना। और जीरो क्यों आ रहा, माइनस की वजह से इसको हटाना पड़ेगा, इसलिए हमको क्या करना होता है, स्क्वायर। फिर याद करो वो दिन जब मैं आपको बोला था कि इसको जब एवरेज करोगे तो जीरो आएगा, तो सही में बच्चे एवरेज कर रहे थे और फिर बोल रहे थे सर जीरो तो आए नहीं। अरे भाई एवरेज का मतलब क्या था, डिवाइडेड बाय फोर कभी भी इसमें एवरेज हो ही नहीं सकता। ग्यारह into point two five, one into point three, minus four into point two zero और minus nine into point two five करोगे वो होगा एवरेज, वो जीरो ही आएगा, ठीक है। तो अब मुझे क्या करना पड़ा, इसको स्क्वायर करना पड़ा सर, और स्क्वायर किया तो ये आ गया, ठीक, x minus x bar square. पर प्लीज फिर दिक्कत है आपको, फिर इसको डिवाइडेड बाय फोर मत कर देना सर, मैं बार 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 ये बोल रहा हूं, क्यों? क्योंकि आप वही गलती करते हो। 121 का डेविएशन हो सकता, इस बात की प्रोबेबिलिटी कितनी है, 0.25, तो ये डेविएशन को मुझे प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और ये आ गया 54%। फिर बोलूं वही बात, 54 को डिवाइडेड बाय 4 मत कर देना, ऑलरेडी एवरेज हो चुका है। इसी को क्या बोला जाता है, वेरिएंस। और इसको स्क्वायर रूट करोगे तो क्या आ जाएगा, स्टैंडर्ड डेविएशन। ठीक है जी, ठीक है सर। तो सर फाइनली ये बात समझ में आई हम लोगों को कि हमें सबसे पहले इंडिविजुअल स्टॉक का एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना पड़ेगा और स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना पड़ेगा। और कौन सा स्टॉक अच्छा कहलाएगा सर? जिसमें रिटर्न ज्यादा हो और जो रिस्क है फ्लक्चुएशन डेविएशन वो कम हो। ठीक है, ठीक है। मान लो दो स्टॉक है, एक्स वाई, एक्सपेक्ट रिटर्न इसका पंद्रह परसेंट और इसका बीस परसेंट। एक्सपेक्टेड रिटर्न के हिसाब से कौन सा स्टॉक खरीदना चाहोगे सर? जिसका बीस परसेंट, ठीक है। स्टैंडर्ड डेविएशन इसका दस परसेंट और इसका बारह परसेंट। और डेविएशन के हिसाब से पहले ऐसे कर लेता हूं, पहले प्यार से, इसका बारह परसेंट और इसका दस परसेंट। सर तो उस हिसाब से हम स्टॉक वाई ही खरीदना चाहेंगे। उसकी वजह क्या है सर? क्योंकि रिटर्न जो है वो ज़्यादा है और रिस्क भी कम है, तो उस हिसाब से वाई अच्छा है। लेकिन किस्मत खराब, और किस्मत खराब कुछ भी हो सकता है। इसका आठ परसेंट और इसका बारह परसेंट। अब बताओ कौन सा स्टॉक खरीदोगे? अगर रिटर्न के हिसाब से मैं बात करूं, अगर रिटर्न के हिसाब से बात करूं तो ये अच्छा, और रिस्क के हिसाब से बात करूं तो एक्स अच्छा। कौन सा स्टॉक? तो फिर हमने ये डिसाइड किया था कि सर इन्वेस्टर क्या चाहता है। अगर इन्वेस्टर कम रिस्क चाहता है तो भाई एक्स खरीद ले, रिटर्न भी कम मिलेगा। अगर इन्वेस्टर ये चाहता है कि ज्यादा रिटर्न कमाना तो वाई खरीद ले, डिपेंड करता है। लेकिन फिर भी अगर ये बोला जाए कि नहीं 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 आपको बताना ही पड़ेगा, दोनों के को दोनों को कंसीडर करके बताओ, तो फिर हम ऐसे करते थे, हम करते थे एट बाय फिफ्टीन, एक रेशो निकालते थे ट्वेल्व बाय ट्वेंटी, तो एट बाय फिफ्टीन तो ये आ गया था पॉइंट फाइव थ्री थ्री, और ट्वेल्व बाय ट्वेंटी तो ये आ गया था पॉइंट सिक्स जीरो। इस रेशो का मतलब बताओगे क्या कहना चाहता है ये रेशो? सर ये रेशो कहना चाहता है कि अगर हम एक परसेंट कमाते हैं, पंद्रह परसेंट पे आठ परसेंट का रिस्क है, पंद्रह परसेंट पे आठ परसेंट का रिस्क है, मतलब सर एक परसेंट रेशो निकाला ना, एक परसेंट पे पॉइंट फाइव थ्री थ्री का रिस्क है, फ्लक्चुएशन हो, और यहाँ एक परसेंट पे पॉइंट सिक्स फ्लक्चुएट हो सकता है, और यहाँ पॉइंट फाइव थ्री थ्री, कौन सा ज्यादा फ्लक्चुएट हो रहा है? मैंने दोनों का रेशो निकाला एक परसेंट के पीछे, तो उसके हिसाब से सर ये ज्यादा फ्लक्चुएट है, यस ये ज्यादा फ्लक्चुएट है, इसमें रिस्क ज्यादा, इसमें साठ पैसा, साठ पैसा बोलता हूं यार, एक रुपया के पीछे साठ पैसे का फ्लक्चुएशन है, दिक्कत है, बढ़ेगा तो बढ़ेगा। रिस्क का मतलब मैंने पहले ही बता दिया कि यहाँ ऊपर नीचे गया तो रिस्क नहीं होगा, यहाँ फ्लक्चुएशन का मतलब रिस्क, तो ये ज्यादा रिस्क है, यस। और ये जो रेशियो निकला इसको बोलते हैं कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन। अच्छा, it means CV, और सीवी का फॉर्मूला क्या था? Standard deviation divided by X bar, और higher CV means higher risk. तो coefficient of variation means risk with respect to return, it is calculated as under. Calculation मैंने समझाया कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन का standard deviation by X bar, ठीक है। और ज्यादा हायर सीवी है, हायर सीवी है मतलब higher risk, higher CV means higher risk, ठीक है, ठीक है सर। और हम कौन सा स्टॉक खरीदेंगे जिसका सीवी क्या होगा? कम। CV means coefficient of variation, ठीक है। बनाए क्वेश्चन? हाँ सर, क्वेश्चन बनाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन कहाँ आया था? स्टडी मैट में और प्रैक्टिस मैट में। अच्छे से करना क्वेश्चन। स्टॉक का जो कॉस्ट है वो कितना? एक सौ बीस रुपया, ठीक है। पेज नो डिविडेंड, साहब डिविडेंड नहीं है, डिविडेंड नहीं है। और ये जो इंफॉर्मेशन दे रखा वो पास्ट का दिया होगा कि फ्यूचर का, वो सोचेंगे। द पॉसी, और खरीदा कितने में था सर? खरीदा था एक सौ बीस में। The possible price that the stock might sell, stock कितने में बेचा सकता for the end of, end of year with probability. Price दिया है, प्रोबेबिलिटी दिया है, काम हो सकता है। हमें क्या निकालना सर? हमें निकालना एक्सपेक्ट रिटर्न और स्टैंडर्ड डेविएशन। अब दिक्कत क्या है सुनो, कभी भी प्रोबेबिलिटी दिया था तो यहाँ परसेंटेज दिया था तो हम आराम से, यहाँ परसेंटेज नहीं दिया तो सर हमको परसेंटेज निकालना पड़ेगा। यस, एक सौ बीस से प्राइस क्या हो सकता है? एक सौ पंद्रह तो निकल सकता है। यस सर, एक सौ पंद्रह हो गया जबकि एक सौ बीस था, डिवाइडेड बाय एक सौ बीस और डिविडेंड है नहीं, इंटू हंड्रेड, ऐसा करके कर लेंगे। अब इस पे अगर एक सौ बीस हो गया तो प्राइस कैसे निकालोगे सर? हो कितना गया? एक सौ बीस, पहले कितना था समझने की कोशिश करना अब ध्यान से, प्लीज प्लीज प्लीज। इस बच, इस क्वेश्चन में बच्चों ने इतनी बड़ी गलती की है यार, सुनना। बोल रहे एक सौ बीस और सर ने तो समझाया था कि इससे पिछले साल का प्राइस लेना पड़ेगा। नहीं सर नहीं, ये पिछले साल का प्राइस नहीं है, यहाँ गलती मत करना। It means वो ये कह रहा है कि हमारे आज पिछले साल का प्राइस तो एक सौ बीस ही है, आज जो खरीद रहे एक सौ बीस में, वो बोल रहा है कि एक सौ पंद्रह भी हो सकता है, एक सौ बीस से एक सौ पंद्रह भी हो सकता है, एक सौ बीस से एक सौ बीस भी हो सकता है, एक सौ बीस से एक सौ पच्चीस भी हो सकता है। वो ये समझाने की कोशिश कर रहा है।
इस क्वेश्चन में बहुत सारे बच्चों ने मालूम है क्या गलती किया था, वो इससे जब यहाँ का रिटर्न निकाल रहा तो पिछले वाला प्राइस क्यों देख रहे हो सर, गड़बड़ नहीं कर रहे हो। आपको कभी भी यहाँ पिछले वाला प्राइस थोड़ी नहीं है, ये तो ये बता रहा है कि 120 से 115 हो सकता है, 120 से 120 हो सकता है, 120 से 125 हो सकता है, इस तरह से बता रहा है। समझ गए ना मैं क्या कहना चाहता हूँ? यस, तो बस रिटर्न निकाल लेते हैं, और रिटर्न निकाला उन्होंने, ठीक है, मतलब यार कॉस्ट में हमको 120 ही लेना पड़ेगा, यस, बस इतना ध्यान रखना, बाकी ये रिटर्न निकल गया, ठीक, ठीक है सर। और रिटर्न निकल गया तो फिर कैलकुलेशन हम कर ही लेंगे एक्सपेक्ट रिटर्न और स्टैंडर्ड डेविएशन का। अब एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाला, ठीक है सर, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। एक्स वो परसेंटेज निकालिए, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। और ये टोटल कितना आ गया एक्स बार, ये आ गया सर 7.083। इसको ठीक से लिखा होगा आपके नोट्स में, ये इसी के नीचे आना चाहिए। अच्छा ओहो, एक बात और ध्यान देना, मैं टोटल मार रहा हूँ, सुनो ध्यान क्या देना, मेरी बात सुनना भाई साहब, डिवाइडेड बाय फाइव मत कर देना। हाँ सर, प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करना, तो इसको प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया पी एक्स और ये आ गया एक्स बार, जिसको हम क्या बोल रहे हैं, एक्सपेक्टेड रिटर्न। फिर हमने क्या किया, डेविएशन भी मांगा है तो एक्स माइनस एक्स बार करना पड़ेगा। फिर बच्चे लोग, आप लोग क्या गलती करोगे, इसको एक्स ले लोगे, मैं जानता हूँ, जानता हूँ गलती करोगे यार, आप कितना भी बोलो सर हम एक्सपर्ट हैं, हमसे नहीं होगी, प्लीज ये एक्स नहीं, एक्स तो ये है, तो एक्स माइनस एक्स बार इसको करोगे तो ये आ गया एक्स माइनस एक्स बार, और फिर क्योंकि इसका एवरेज करोगे तो जीरो आएगा, इसलिए मुझे स्क्वायर करना पड़ेगा और फिर टोटल मारना पड़ेगा। इसको मैं क्या बोल रहा हूँ, वेरिएंस, और इसको स्क्वायर रूट करोगे तो ये आ गया मेरा स्टैंडर्ड डेविएशन। तो ये आ गया एक्सपेक्टेड रिटर्न और ये आ गया मेरा स्टैंडर्ड डेविएशन, ठीक है। भाई साहब एक बात बोलूं आपसे, यस सर बोलिए। ऐसे रिवीजन कर तो लो, फायदा तभी मिलेगा जब क्वेश्चन पेन उठाओगे, कॉपी उठाओगे, कैलकुलेटर उठाओगे, बुक उठाओगे और खुद से बनाओगे, समझ में सब आ जाएगा। मैंने टेस्ट लेता हूं मैं बच्चों का, मुझे समझ में आ रहा है, समझ में सब आ जाता है बच्चों को, क्वेश्चन भी समझ में आता है। जब लिखने जाते हो ना पेन नहीं चलता है, तो प्लीज आप टाइम बचाने के चक्कर में पूरा एक अटेम्प्ट बर्बाद कर देते हो। मैं आपसे बोल रहा हूँ प्लीज प्रैक्टिस कीजिए, इस तरह से पढ़ने का फायदा नहीं मिलेगा, प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। नो डाउट टाइम बच गया, समझ में आ गया ना यार, अब सीधा जो करेंगे वो एग्जाम में करेंगे, तो हो गया एग्जाम में। फिर चले जी आगे, लेक्चर बंद। यस, अब जिन्होंने मेरी क्लास ले रखा है उनकी क्लास नंबर टू में मैंने क्या पढ़ा, अभी क्लास नंबर वन ही हुआ सर, क्लास नंबर वन में इतना भाई कॉन्सेप्ट समझाना था उसमें तो टाइम लगता ही है।
मैं फिर से बोल रहा हूँ, मेरा टारगेट पाँच घंटे ही है, आपके पैंतीस घंटे का लेक्चर मैं पाँच घंटे में खत्म करूँगा, कैसे भी खत्म करूँ। क्लास नंबर टू में अब हम पहुँच गए, क्या हमने एक्सपेक्टेड रिटर्न और स्टैंडर्ड डेविएशन और कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन तीनों निकालना सीखा। अब हम बात कर रहे हैं एक्सपेक्टेड रिटर्न किसका, पोर्टफोलियो का। ठीक है, एक एग्जांपल लिया कि यार हमने स्टॉक ए में लगाया है तीन लाख, स्टॉक बी में लगाया है दो लाख, इससे रिटर्न मिलेगा पंद्रह परसेंट, इससे रिटर्न मिलेगा दस परसेंट। तो टोटल पोर्टफोलियो मेरा कितने का बना? सर टोटल पोर्टफोलियो मेरा पांच लाख का बना। तो कोई बता सकता है कि पांच लाख पर मैं कितना परसेंटेज कमाऊंगा? सिंपल है सर, तीन लाख पे पंद्रह परसेंट कमाओगे, दो लाख पे दस परसेंट कमाओगे, डिवाइडेड बाय पांच लाख कर देना। इंटू हंड्रेड नहीं कर रहा हूं, क्यों नहीं कर रहा हूं? क्योंकि इधर परसेंटेज नहीं लिखा है। ठीक, तो आंसर कितना जाएगा? तेरह परसेंट। या फिर वेट निकालना, वेट निकालना आता है, सी एंटर से हम वेट ना, सी एंटर में बाद में तो रिवीजन करवा रहा हूँ, मैं भूल गया था, वेट तो निकालना आता है। तीन लाख डिवाइडेड बाय पांच लाख, तीन लाख डिवाइडेड बाय पॉइंट सिक्स और दो लाख डिवाइडेड बाय पांच लाख पॉइंट फोर, पंद्रह into point six, ten into point four, तो आंसर आ जाएगा कितना? थर्टीन परसेंट। ठीक है, हाँ बोलो, हाँ सर, ठीक है, आगे चलें। यस, एग्जाम्पल नंबर टू, अब ध्यान से समझ। अगर मैं आपको पोर्टफोलियो का रिटर्न दे दूं तेरह परसेंट, कि यार मैं ना ऐसा पोर्टफोलियो बनाना चाहता हूं कि कम से कम मेरा तेरह परसेंट की कमाई हो, थर्टीन परसेंट की, और ए में लगाया, ए से आ, मुझे दो स्टॉक दिख रहे हैं, ए पंद्रह परसेंट कमा कर देगा और बी टेन परसेंट कमा कर देगा, और कमाई कितनी चाहिए मुझे? थर्टीन चाहिए। सर थर्टीन क्यों चाहिए, फिफ्टीन क्यों? ए में लगा दो ना सर सारा पैसा, पंद्रह कमाओगे भाई, उसमें रिस्क ज्यादा है। आप छोड़ो ना यार उस बात को, मुझे तेरह परसेंट की कमाई करना बस। ये पंद्रह परसेंट कमा के दे रहा है, ये दस परसेंट। तो बताइए ए में कितना पैसा लगाऊं, बी में कितना पैसा लगाऊं, कि इन दोनों में कितना कितना पैसा लगाऊं कि मेरा तेरह परसेंट की कमाई हो जाए, हो जाएगा। यस, इधर क्या आएगा, पोर्टफोलियो का रिटर्न कितना, थर्टीन, इसमें पंद्रह, इसका वेट ए ले लिया, और इसमें दस, और इसका वेट क्योंकि दो ही स्टॉक है, अगर एक में लगाऊंगा सत्तर तो दूसरे में, दूसरे में कितना आएगा, तीस ही तो आएगा, तो मैंने one minus weight of A ले लिया और इस तरह से काम किया तो वेट आ गया पॉइंट सिक्स और क्या आ गया पॉइंट फोर। ठीक है, कभी कभी आ जाता हमको पता भी नहीं लगता कि यार क्या पूछ रहा है करके। अब सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट स्टार्ट हो रहा है जिसके लिए हम पढ़ रहे हैं। बात किसकी हो रही थी? मार्कोविट्ज। अब काम की चीज है सर, अब ध्यान से समझना।
तैयार हो? तो मार्कोविट्ज अभी तक हमने ये सीखा कि सिंगल स्टॉक में पैसा लगाएँगे तो कितना रिटर्न मिलेगा, कितना डेविएशन होगा, ये कुछ सीखा। अब मार्कोविट्ज अब यहाँ आया, बोलता साहब अब मैं जो बोल रहा हूँ वो सुनो, और मैं आपसे बस इतना बोल रहा हूँ कि दो ऐसे स्टॉक में पैसा लगाना है जिसका आपस में कोरिलेशन नेगेटिव हो। अच्छा हाँ, प्लीज आप दो स्टॉक को ढूंढिए जिसका आपस में कोरिलेशन नेगेटिव है। तो अब तो एक तो मुझे क्या सीखना पड़ेगा, मुझे सीखना पड़ेगा कोरिलेशन निकालते कैसे, इट मींस कैलकुलेशन। और जब कोरिलेशन का कैलकुलेशन समझ में आएगा उसके बाद हम किस पे जाएँगे, कॉन्सेप्ट्स। ठीक है, ठीक है। तो पहले क्या बोला है, मीनिंग, जो काम नहीं आएगा कि कोरिलेशन का मीनिंग क्या होता है, काम की बात नहीं है। लेकिन पोर्टफोलियो में हम लोग कोरिलेशन को तीन कैटेगरी में पढ़े हैं। क्या क्या पढ़े थे कि कोरिलेशन परफेक्ट पॉजिटिव हो तो क्या करना है। परफेक्ट पॉजिटिव है का मतलब सर एक स्टॉक बढ़ेगा तो दूसरा भी बढ़ेगा, एक मतलब एक डायरेक्शन में मूवमेंट हो रहा है, और एक कम होगा तो दूसरा भी कम होगा, बढ़ेगे तो दोनों बढ़ेंगे, गिरेंगे तो दोनों गिरेंगे। This is positive correlation. Perfect positive क्या होता है वो मैं समझाता हूँ। एक और होता है नेगेटिव कोरिलेशन, मतलब एक बढ़ा तो दूसरा उस डायरेक्शन में नहीं जाएगा, अपोजिट में जाएगा, उसको बोलते हैं नेगेटिव। दोनों स्टॉक अलग अलग डायरेक्शन में मूवमेंट हो रहा है, जिसको बोलते हैं नेगेटिव कोरिलेशन। नेगेटिव कोरिलेशन और एक कोरिलेशन होगा ना तो पॉजिटिव है ना तो नेगेटिव है, इन दोनों के बीच का है। सर क्यों ऐसा पढ़ रहे थे हम? इसलिए ऐसा पढ़ रहे थे ताकि जब हम पोर्टफोलियो में जाएँगे तो इसका अगर पॉजिटिव कोरिलेशन है तो ट्रीटमेंट कुछ और करना पड़ेगा। अच्छा, मतलब पोर्टफोलियो बनाना है तो किस तरीके से बनाना है वो डिपेंड करता है कि कोरिलेशन क्या है। अगर माइनस वन हो तो इसके लिए ट्रीटमेंट कुछ और करेंगे पोर्टफोलियो का, और ना तो ये है ना तो ये, तो कोई कुछ और करेंगे। इसलिए हमने पोर्टफोलियो में कोरिलेशन को तीन कैटेगरी में बांट दिया। ठीक है, अब आते हैं कॉन्सेप्ट पे। सर कॉन्सेप्ट, पहले कॉन्सेप्ट नहीं, पहले क्या करना पड़ेगा, कैलकुलेशन। कैलकुलेशन ये मैंने लिखवाया हूं, ये पढ़ोगे अभी तो समझ में आएगा नहीं, तो मैं सीधा आ जाता हूं यहाँ। ये सब काम की चीज नहीं है, सीधा पहले यहाँ जाते हैं। मैं एग्जाम्पल के मदद से आपको याद दिलाऊँगा कि क्या काम किया था। अब ध्यान से देखना, एग्जाम्पल नंबर फोर, आपकी बुक में भी फोर ही होगा, जिन्होंने उससे क्लास लिया है उन्हें तो कुछ करना ही नहीं है। मैं फिर से बोल रहा हूं, ये जो मैंने आपको नोट्स दिया बस उन लोगों के काम का है जिन्होंने मुझसे क्लास नहीं लिया है, वो चाहो तो प्रिंट आउट ले सकते हो।
इसमें जो भी सॉल्यूशन है वो सॉल्यूशन आईसीएआई का नहीं है, क्योंकि आईसीएआई का सॉल्यूशन प्रेजेंटेशन किसी क्वेश्चन में कुछ रहता है, किसी क्वेश्चन में कुछ रहता है, तो हम एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट में काम नहीं कर पाते। तो इसमें जितने भी सॉल्यूशन है सब मैं जो क्लास में करवाता हूँ वही वाले सॉल्यूशन है, ठीक है, ठीक। चलिए तो एग्जाम्पल फोर, यस, ईयर दिया one two three four five, stock X का रिटर्न दिया और स्टॉक एक्स नहीं है स्टॉक वाई है, स्टॉक वाई का रिटर्न दिया। सबसे पहले एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना एक्स और वाई का निकल जाएगा, फिर स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना एक्स और वाई का, फिर कोवेरियंस निकालना और कोरिलेशन, यही समझाना है मुझे, ये दो चीज समझानी है। बाकी एक्सपेक्ट रिटर्न आपको आता है स्टैंडर्ड। और सुनो ईयर्स दिया है तो डिवाइडेड बाय एन चलेगा या on the basis of probability नहीं होगा। स्टार्ट करें, यस। तो calculation of expected return, standard deviation, covariance and correlation. सबसे पहले मैंने ईयर लिखा, सुनो एक्स पहले लिख लेते हैं और वाई बाद में लिख लेते हैं। कुछ बच्चे बोलते हैं सर एक टेबल में पूरा एक्स जाने दो और दूसरे टेबल में वाई आने दो, नहीं उसमें बहुत ज्यादा टाइम लगेगा। एक्स और वाई साथ में करेंगे, पर पहले एक्स वाला काम खत्म करेंगे फिर वाई वाला काम खत्म करेंगे, ठीक है। तो ईयर दिया एक्स, तो डिवाइडेड बाय यहाँ टोटल मारा सौ, सौ डिवाइडेड बाय पांच किया तो आंसर कितना आ गया, आंसर आ गया बीस परसेंट। ये इधर उधर लिखा है आप समझ जाओगे। सौ डिवाइडेड बाय फाइव करने से कितना आ गया, बीस परसेंट आ गया, ठीक। मतलब इसका एक्स बार आ गया, यहाँ लिख दूं कि अच्छे से, यस सर, लिखते हुए चलो सर। सर इसका एक्स बार आ गया कितना, ट्वेंटी परसेंट। अभी क्या करेंगे, एक्स माइनस एक्स बार, तीस माइनस बीस, पच्चीस माइनस बीस, वो किया और इसका एवरेज करोगे तो जीरो आएगा, इसलिए x minus x bar square किया तो ये आ गया दो सौ पचास परसेंटेज। इसका स्टैंडर्ड डेविएशन निकाला और स्टैंडर्ड डेविएशन निकाला, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एक्स, तो ये निकला हुआ है स्टैंडर्ड, और ये आ गया seven point zero seven percent. यहां तक तो कोई तकलीफ होनी ही नहीं चाहिए थी आपको, ठीक। ऐसी वाई का किया, टोटल मारा तो आ गया सत्तर, वाई बार किया तो वाई बार कितना आ गया सर, फोर्टीन परसेंट, और फिर y माइनस वाई बार हो गया, y minus तो ये आ गया एटी, और डिवाइडेड बाय फोर किया तो स्टैंडर्ड डेविएशन कितना है, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ y देख लूं एक बार, अस्सी डिवाइडेड बाय फाइव और इसका स्क्वायर रूट, तो ये स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ y आ गया चार परसेंट, ठीक है, ठीक है। अब सुनोगे ध्यान से, अब मैं कुछ समझाने की कोशिश कर रहा हूं।
तैयार हो? ये हमको पहले से निकलना, निकालना आता था। अब क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं, सुनोगे। मैं आपसे बोल रहा हूं एक्स, ध्यान से समझना, एक्स का था कितना सर? तीस परसेंट पहले साल आया, आ सकता है, आया, और यहां कितना है? बीस परसेंट। मतलब सर एक्स का जो एवरेज है वो है बीस, हाँ, पर एक्स बढ़ भी तो सकता है, हाँ बढ़ सकता है सर, कितने परसेंट से? दस, तो एक्स दस परसेंट से बढ़ सकता है। मैं क्या कर रहा हूं, मैं डेविएशन निकाल रहा हूं। एक्स का अपने मीन से क्या डेविएशन है, एक्स अपने मीन से क्या हो रहा है, बढ़ रहा, मीन से बढ़ रहा है। वाई का भी देखते हैं सर, वाई का कितना है एवरेज फोर्टीन, और वाई का कितना फोर्टीन। एक्स अपने एवरेज से बढ़ा पर वाई अपने एवरेज से हिल भी नहीं रहा है, कोई डेविएशन ही नहीं है। तो आपस में किस तरफ, किस डायरेक्शन में मूवमेंट हो रहा है सर, कैसे बता दे? एक बढ़ और एक का तो कुछ अगर नीचे जाता तो मैं कहता यार नेगेटिव, अगर ऊपर जाता तो मैं कहता पॉजिटिव। पर प्रॉब्लम क्या है, डेविएशन, जॉइंट डेविएशन निकाल रहा हूं, ये बढ़ा पर ये तो कुछ हुआ नहीं, तो आपस में मल्टीप्लाई करोगे इसका तो आंसर क्या आ जाए, x minus x bar y minus y bar कर रहा हूं तो ये क्या आ रहा है, जीरो। ठीक ठीक सर, ये निकाल क्या रहे हो? मैं निकाल रहा हूं जॉइंट डेविएशन, जॉइंट डेविएशन। अब यहां देखो ध्यान से, x अपने एवरेज से बढ़ा पांच, तो y अपने एवरेज से कम हो गया छह, एक बढ़ा एक कम हुआ, तो दोनों को मल्टीप्लाई करो, किस तरफ जा रहा है सर, नेगेटिव, तो नेगेटिव आएगा। It means मैं क्या कर रहा हूं, मैं x minus x बार को मल्टीप्लाई कर रहा हूं y minus y बार से, और इन सबका जो आएगा इसका क्या कर दूंगा मैं, एवरेज। आया क्या टोटल में, माइनस आया, माइनस हंड्रेड। इन सबको मैंने टोटल कर दिया और टोटल करके डिवाइडेड बाय फाइव कर दिया, तो ये आ गया माइनस ट्वेंटी परसेंटेज स्क्वायर। और इसको क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है कोवेरियंस। वेरिएंस, वेरिएंस मतलब वेरी हो रहा है खुद से, कोवेरियंस मतलब साथ साथ किधर जा रहा है, और वो आ गया माइनस ट्वेंटी परसेंटेज स्क्वायर। ठीक है, ठीक है। इससे हम लोगों को नेचर पता लग जाता है कि दोनों अपने एवरेज से पॉजिटिव एक साथ अप, जा रहा है या अपोजिट जा रहा है। और यहां से ऑन एन एवरेज क्या दिख रहा है सर, माइनस में है, मतलब अपोजिट डायरेक्शन में मूवमेंट हो रहा है।
पर क्या दिक्कत थी? दिक्कत थी हमको एक रेंज नहीं पता लग रहा है। रेंज मतलब, रेंज मतलब सर ऐसा है कि हमको प्रॉब्लम ये है कि यार ठीक है नेचर तो पता लग जा रहा है कि माइनस है कि प्लस है, पर प्रॉब्लम है काश कोई एक हम एक लिमिट बता दे। मैंने एक लिमिट बताया माइनस वन, ये मेरी क्लोजिंग लिमिट है और ये लिमिट दोनों तरफ क्लोज कर दिया प्लस वन। अब मैं आपसे बोलूं दोनों स्टॉक के बीच में कोरिलेशन पॉइंट नाइन है, पॉइंट नाइन, तो आप बता दोगे कि यार वन के आसपास है। या फिर मैं बोलूं दो स्टॉक के बीच में कोरिलेशन माइनस पॉइंट नाइन है तो आप बता दोगे इधर। या फिर मैं बोलूं दो स्टॉक के बीच में कोरिलेशन पॉइंट फाइव है, मतलब बीच में एक रेंज में होना तो हमको समझ में आता है। तो यार कोवेरियंस में दिक्कत तो यही है ना, एक रेंज बाउंड नहीं है, कुछ भी आ सकता, माइनस दो सौ पचास परसेंटेज स्क्वायर आ सकता, तो ये दिक्कत थी। इसलिए इसको कोवेरियंस को हमको डिवाइड करना पड़ेगा। किससे? कोवेरियंस को अगर डिवाइड करोगे स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एक्स और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ वाई, तो आ गया, क्या आ गया जरा देखोगे, तो आ गया minus point seven zero seven. This is correlation. किधर साइड आया बताओ? ये एवरेज है बीच वाला, सर इस तरफ आया थोड़ा सा, यस एक रेंज में हो तो बता सकते हो ना यार, ये आया कोरिलेशन। तो फाइनली सर हमको ये समझ में आया, कोरिलेशन का कैलकुलेशन ही पढ़ रहे हैं अभी हम, क्या समझ में आया सर? ये समझ में आया कि कोरिलेशन निकालने से पहले हमें कोवेरियंस निकालना पड़ेगा, और कोवेरियंस निकालने के लिए हमको देखना पड़ेगा फॉर्मूला, और कोवेरियंस का फॉर्मूला क्या हो सकता है, एक्स माइनस एक्स बार और y minus y bar divided by क्या करोगे एन, या फिर प्रोबेबिलिटी दिया रहेगा तो x minus x bar y minus y bar multiply किससे करोगे, प्रोबेबिलिटी से, दोनों में से कुछ और एक दिया रहेगा। पर कोवेरियंस से काम नहीं चलेगा, हमें जरूरत क्या है, कोरिलेशन की। तो कोरिलेशन के लिए मुझे जो कोवेरियंस निकलेगा उसको स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एक्स और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ वाई से क्या करना पड़ेगा, डिवाइड। ठीक, ठीक है सर, ठीक है, वही चीजें लिखवाया था तो मेरे ख्याल से वो चीजें हो गई। एक एग्जांपल और लिया था, और किस बेसिस पे लिया था मैंने, प्रोबेबिलिटी के बेसिस पे। यस सर, ये एग्जांपल नहीं भी करोगे तो चलेगा, अगर मैं पर्सनली कहूँ तो ये एग्जांपल आपको करना पड़ेगा, क्योंकि प्रोबेबिलिटी वाले में ना गलती होती है सर, इसी वजह से। एक बार देखें क्या, यस, तो एग्जांपल नंबर फाइव, प्रोबेबिलिटी दिया हुआ है, स्टॉक एक्स दिया, स्टॉक वाई दिया है, एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना, स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना, कोवेरियंस निकालना, कोरिलेशन निकालना। अगर देखोगे तो टेबल कैसे बनाएँगे सर, टेबल है आपके साथ, पहला काम है प्रोबेबिलिटी लिखने का, दूसरा काम है एक्स, बस डिवाइडेड बाय क्या नहीं करोगे, फोर। तो सर ये पी एक्स आ गया, ये आ गया सर मेरा एक्स बार। फिर क्या करना पड़ेगा, एक्स माइनस एक्स बार। तो दूसरी गलती प्रोबेबिलिटी में क्या होती है कि आप इसको एक्स मान लो, जबकि एक्स तो ये है, तो एक्स माइनस एक्स बार करोगे, ये आएगा, इसको भी डिवाइडेड बाय फोर मत नहीं करना, इसको क्या करना पड़ेगा हमको, स्क्वायर, स्क्वायर किया और साथ में प्रोबेबिलिटी से यही मल्टीप्लाई कर दिया, तो फाइनल आंसर आ जाएगा। और प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई किया तो 81 आ गया, ये क्या आ गया वेरिएंस, और 81 का स्क्वायर किया तो आंसर कितना आ जाएगा, 81 को स्क्वायर किया है कि कहीं देख लेना, 81 को स्क्वायर किया तो इधर लिखा हुआ है, ये आ जाएगा 9%। आपके नोट्स में सही लिखा रहेगा। ठीक सेम हमने क्या किया, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ वाई, उसको भी स्क्वायर रूट किया तो ये आ गया 7.83%। और बस यहाँ ध्यान देना, x minus x bar y minus y bar divided by n नहीं चलेगा, इनटू किससे करना पड़ेगा, प्रोबेबिलिटी से। तो ये आ गया, इसको डिवाइडेड बाय फोर नहीं करना है, ये ऑलरेडी एवरेज आ गया। अब हमने ये माइनस में आया है क्या, हाँ ये माइनस में आया है, तो माइनस और divided by standard deviation of x into standard, तो ये आ गया कोरिलेशन, माइनस में आएगा। ठीक, कैलकुलेशन आप देख लेना। ठीक है, तो कोरिलेशन निकालना हमने सीखा। ठीक है, अब जब मैंने कहा ना कैलकुलेशन इंपॉर्टेंट, एक बार कैलकुलेशन हुआ तो टाइम नहीं लगेगा। इसके बाद एग्जाम्पल नंबर सिक्स करवाया था कुछ कॉन्सेप्ट समझाने के लिए, पर वो कॉन्सेप्ट अब आपको समझ में आ चुके, रिवीजन चल रहा है आपका, तो मैं इस एग्जाम्पल सलाह दूँगा कि ये वाला एग्जाम्पल नहीं करोगे, नहीं करना है, नहीं करना है, क्योंकि मुझे एक कॉन्सेप्ट समझाना था। इस एग्जाम्पल को आप स्किप कर दीजिए। क्लास नंबर थ्री पे जाइए सीधा सीधा। सर क्यों करवाया, मैं समझाऊँगा ना बच्चे, समझाऊँगा। इस क्वेश्चन से समझते हैं, इस एग्जाम्पल से समझते हैं। ये एग्जाम्पल कहाँ लिखा होगा, आपकी कॉपी में लिखा होगा मोस्ट प्रोबेबली। हो सकता है एग्जाम ओरिएंटेड बैच में ना लिखा हो कॉपी में, पर रेगुलर जो चल रहा है ना उसमें लिखा। खैर यहाँ से समझ जाओगे आप। एग्जाम्पल वैसे भी काम करने, अल्टीमेटली तो यार क्वेश्चन ही बनाने हमको। देखे अच्छा एग्जाम्पल है। तो क्या दिया हुआ है, लिखा हुआ है स्टॉक एक्स और स्टॉक वाई और probability, stock X stock Y और प्रोबेबिलिटी। सबसे पहले क्या मांगा, एक्सपेक्टेड रिटर्न स्टैंडर्ड डेविएशन किसका, सिंगल स्टॉक का। हाँ सर वो निकाल लेंगे, हमको आता है, गुड। और क्या मांगा है, कोवेरियंस और कोरिलेशन, सर ये भी निकाल लेंगे, ये भी हमको आता है, गुड। पॉइंट नंबर थ्री ही करवाना है भाई साहब, अब से पॉइंट नंबर थ्री इसमें टाइम लगेगा, पॉइंट नंबर थ्री करना है हमको। तैयार हो? यस करे, उठाओ कॉपी पेन करो, पर क्यों करोगे आप, आपके पास टाइम कहाँ है। चलो मैं खुद ही कर लेता हूँ।
यहाँ पॉइंट टू है, पॉइंट थ्री है, पॉइंट फाइव है, आपके नोट्स में सही लिखा रहेगा। मैं सीधा एक्स बार पे आ रहा हूँ और ये आ गया एक्स बार। It means अगर मैं कहूँ दो स्टॉक है एक्स और वाई, एक तो मुझे चाहिए एक्सपेक्टेड रिटर्न और एक तो चाहिए स्टैंडर्ड डेविएशन। तो एक्सपेक्टेड रिटर्न इसका आया 10.60% और वाई का भी आया 10.60%। मैं सीधा सीधा लिख रहा हूँ। स्टैंडर्ड डेविएशन की बात करो तो एक्स का आया 2.80% और वाई का कितना आया, वाई का आया 1.56%। इस तरह से आपने और क्या निकाला, covariance X Y, covariance X Y आया था minus four point three six percentage square और फाइनली आ गया कोरिलेशन एक्स वाई, और जो आ गया, जो आ गया कितना आया था correlation 4.36 divided by 2.8 divided by 1.56, 0.998। ठीक, ये कैलकुलेशन तो आपने कर लिया होगा, पर इसकी मदद से मैं कुछ समझाने की कोशिश कर रहा हूं। अब सुनना, वो ये बोल रहा है क्वेश्चन, अगर हम 70% किसमें लगाते हैं, एक्स में, और 30% किसमें लगाते हैं, वाई में, तो क्या आप एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो निकाल सकते हो और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो निकाल सकते हो? यस। अब ध्यान से देखो बेटे इस क्वेश्चन को, इसमें कितना पैसा लगा रहे हो, 70%, और इसमें कितना पैसा लगा रहे हो, 30%। और क्वेश्चन पूछा जा रहा है क्या आप एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो निकाल सकते हो? यस। कैसे निकालूंगा? वेटेड एवरेज 10.6 इंटू 0.7 और 10.6 इंटू 0.3, हालांकि दोनों में 10.6 है, तो आप कितना भी वेट रखो 10.6 ही आएगा। ठीक है, standard deviation of portfolio weighted average नहीं होता है, इसके लिए एक फॉर्मूले की जरूरत पड़ती है। फॉर्मूला कैसे डिराइव हो रहा है, क्या हो रहा है, वो मैं आपको समझा चुका हूँ। उसको समझाने के लिए मैंने बहुत अच्छा, बहुत सारा काम किया था, पर मैं यहाँ पे आ रहा हूँ सीधा, ध्यान से देखना बेटे, ये काम का नहीं है आपका जो मैंने निकाला है, ये कॉन्सेप्ट समझाने के लिए मैं सीधा यहाँ पे समझ, समझाने की कोशिश करूँ, यहाँ पे पहुंच जाओ सीधा सीधा।
सुनोगे, मुझे क्या निकालना है? Expected return of portfolio 10.6 into point seven और 10.6 इंटू पॉइंट थ्री, तो आंसर कितना जाएगा? 10.60 परसेंटेज। इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, नहीं। एक ये नई चीज आई स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो, ये समझाना स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो क्या होता है। It means मैं आपसे क्या बोल रहा हूं, मुझे निकालना standard deviation of A plus standard deviation of B square निकालना। It means sir A plus B square निकालना, याद है ऐसा कुछ था? हाँ सर। मैट्रिक्स क्या इक्वेशन था इसका? Sir A square plus B square plus two A B. हाँ जी, मुझे या, यहाँ ये वाला फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा। It means मैं आपसे ये कह रहा हूँ, बहुत सारा डेरिवेशन किया था, बहुत कॉन्सेप्ट समझा था, बहुत ज्यादा डिटेल में समझा था, लेकिन फाइनली ये समझ में आया कि जब भी पोर्टफोलियो का मुझे स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है तो एक फॉर्मूला हमको याद रखना पड़ेगा, वो ये था standard deviation of A square और weight of A square plus standard deviation of B square weight of B square plus two into standard deviation of A into standard deviation of B, या फिर ऐसे कर लो into weight of A into standard deviation of B into weight of B into correlation A B. हालांकि मैंने इसको रटवाने के लिए जरूर बोल दिया था कि ये ले लो आप ए स्क्वायर, ये ले लो बी स्क्वायर, ये ले लो टू ए बी और लास्ट में क्या कोरिलेशन, याद करना ही पड़ेगा। कॉन्सेप्ट बहुत किया है वो तो आपको बता दिया, कॉन्सेप्ट इसका क्या लॉजिक है ये समझा चुका हूं मैं आपको। तो अगर पोर्टफोलियो का स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना तो मुझे स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एक्स मालूम है, मुझे स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ वाई मालूम है, बस मुझे क्या लेना पड़ेगा, उसका स्क्वायर लेना पड़ेगा। ठीक है सर, इंटू वेट का स्क्वायर, फिर टू इंटू ये निकालना और मल्टीप्लाई किया कोरिलेशन से और फिर इसको स्क्वायर रूट कर दिया, स्क्वायर रूट है ये, है ना, ये स्क्वायर रूट है, ठीक है। तो फाइनल आंसर आ गया 1.49%। प्रैक्टिस लगेगी इस पे सर, अच्छे से समझाओगे कि चलो एक एग्जांपल से समझते हैं। ठीक है, अब जरा यहां पे आना, एक बात बताऊं, ये फॉर्मूले की मुझे जरूरत पड़ने वाली है, इसलिए ध्यान से समझने की कोशिश करना। मैं आपसे बोल रहा हूं कोरिलेशन ए बी का फॉर्मूला अभी आपने बताया था सर, कोवेरियंस ए बी या X Y divided by standard deviation of A into standard deviation of B.
क्या इससे आप डेरिवेशन से कोवेरियंस ए बी का फॉर्मूला बना सकते हो क्या? यस। क्या बनेगा sir? Standard deviation of A into standard deviation of B into correlation A B. ये किसका फॉर्मूला है? कोवेरियंस ए बी का फॉर्मूला है। एग्री? हाँ सर। सर करना क्या चाह रहे हूँ, बस ध्यान से दो मिनट का टाइम दे तो आपको सब समझ में आ जाए। वही चीज मैंने बोला है कि यार आपको स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ ए दे देता हूँ, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ बी दे देता हूँ, कोरिलेशन दे देता हूँ, तो क्या आप कोवेरियंस निकाल सकते हो? यस, फॉर्मूला है आपके पास, standard deviation of A into standard deviation of B into correlation A B. Agree? अब फॉर्मूले पे आना, फोकस करना इसको। एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो का क्या फॉर्मूला है sir? Expected return of A into weight of A और expected return of B into weight of B, इसमें कोई दिक्कत है क्या? नहीं sir, simple weighted average. Yes. Standard deviation of portfolio का क्या फॉर्मूला है? अच्छा स्टैंडर्ड डेविएशन है क्या, sorry, standard deviation of portfolio का क्या फॉर्मूला, सुनना ध्यान से, मैंने करवाया हूं। कैसा था? ए प्लस बी स्क्वायर, तो standard deviation of A square into weight of A square, standard deviation of B square into weight of B square plus two into standard deviation of A into weight of A into standard deviation of B into weight of B into correlation A B. Portfolio का स्टैंडर्ड डेविएशन ऐसे निकाला जाता है। मैं बस आपसे ये कह रहा हूं, इसमें मुझे कोई समस्या नहीं है। इस वाले पार्ट में मैं टू पहले लिखूं, फिर मैं वेट ऑफ ए लिख दूं, फिर मैं वेट ऑफ बी लिख दूं, तो बचा क्या उसके बाद सर? उसके बाद बचा standard deviation of A, standard deviation of B और कोरिलेशन, वो मैं अलग से लिख दूं। बात समझ में आ रही है ना? हाँ। फिर मैं आपसे ये कहना चाहता हूं, जब ऐसा कर ही रहे हो तो टू ठीक है, मैं इस पार्ट की बात कर रहा हूं, weight of A weight of B, और लास्ट में मैं ये फॉर्मूला तो मालूम है, ये तो कोवेरियंस का फॉर्मूला है, क्या कोवेरियंस ए बी भी लिख सकता हूं? Yes sir, yes sir, yes. तो मैं यही आपसे क्या कहना चाहता हूं, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो निकालने का फॉर्मूला है क्या एक्चुअल में? हमेशा matrix A plus B square. बस यहां थोड़ा मैंने डेरिवेशन किया क्योंकि मुझे जरूरत पड़ेगी आगे, और यहां मैंने कोवेरियंस ए बी लिख दिया। कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। हाँ सर, तो चले आगे। ओके सर, अब लॉजिकल कॉन्सेप्चुअल एग्जांपल्स वगैरह सब अब स्टार्ट हो रहा है, अब ध्यान से समझना मेरी बात। फाइनली तैयार हूं? यस। यहां से अब कॉन्सेप्ट स्टार्ट है। कॉन्सेप्ट्स कौन से? कोरिलेशन के। दो मिनट का टाइम दे दो, थोड़ा सा पानी पी लूं।
चलो जी, thank you. अब काम के एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल नंबर सेवन, दो स्टॉक है, स्टॉक ए स्टॉक बी, इसका एक्सपेक्टेड रिटर्न दिया है और स्टैंडर्ड डेविएशन दिया है। इसमें कितना पैसा लग रहा है सत्तर परसेंट, इसमें कितना पैसा ल-, इसमें कितना पैसा लग रहा है तीस परसेंट, और दोनों के बीच में कोरिलेशन क्या है पॉइंट थ्री फाइव। आपसे एग्जाम में क्या मांगेगा, आपसे मांगेगा एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो और मांगेगा स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो। तो expected return of portfolio simple, अ, क्या करना है हम लोगों को, वेटेड एवरेज करना पड़ेगा। मतलब सर करना क्या है, करना ये है बीस इंटू पॉइंट सेवन और फिफ्टीन इंटू पॉइंट थ्री, तो आंसर आ जाएगा एटीन पॉइंट फाइव परसेंट। लेकिन बात आती है स्टैंडर्ड डेविएशन की, तो फिर स्टैंडर्ड डेविएशन वो तो फॉर्मूला अभी मैंने आपको समझाया, standard deviation of A square weight of A square, इस तरह से काम होगा, तो आंसर आ जाएगा एट पॉइंट वन फाइव परसेंट। इस, ये सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस के लिए था, कॉन्सेप्चुअल कुछ नहीं है। मैंने बस ये समझाने की कोशिश किया कि एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालोगे तो वेटेड एवरेज निकाल लेना, और स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है तो आपको ए प्लस बी स्क्वायर वाला फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। अब स्टॉक एग्जाम्पल नंबर एट, अगला एग्जाम्पल स्टॉक ए और स्टॉक बी है, एक्सपेक्टेड रिटर्न ट्वेंटी टू परसेंट और फिफ्टीन परसेंट और स्टैंडर्ड डेविएशन टेन परसेंट और एट परसेंट। अब यहाँ से कॉन्सेप्ट है सर, और दोनों स्टॉक के बीच में कोरिलेशन क्या है, वन है। वन का मतलब क्या होता है, परफेक्ट पॉजिटिव, it means दोनों एक ही डायरेक्शन में मूवमेंट हो रहा है। अब इनका क्या कहना है, इनका ये कहना था कि आप दो स्टॉक में पैसा लगा रहे हो, यस, कोशिश करना कि दोनों एक ही डायरेक्शन में मूवमेंट ना करे, एक पॉजिटिव, दोनों के बीच में कोरिलेशन क्या होना चाहिए, नेगेटिव। सर पॉजिटिव है तो क्या दिक्कत है, पॉजिटिव है तो ये दिक्कत थी कि यार आने वाला जो सीजन है या तो वो विंटर हो सकता है या तो समर हो सकता है। यस, एक मुझे उलन क्लॉथ बिजनेस में पैसा लगाना चाहिए था, गर्म कपड़ों में, और एक एसी में, क्योंकि कुछ ना कुछ तो चलेगा। लेकिन दिक्कत यह है कि आप ये कह रहे हो कि हम एसी बिजनेस में भी पैसा लगाए और आइसक्रीम में लगा दे। सर नो डाउट कमाई होगी तो खूब होगी, डूबेगा तो दोनों डूबेगा। सर्दी पड़ी तो एसी वाला भी गया, आइसक्रीम वाला भी गया, उलन क्लॉथ में लगा देते तो बच जाते। It means अगर दो ऐसे स्टॉक जिसमें पॉजिटिव कोरिलेशन, वो भी परफेक्ट, दोनों बढ़ेंगे तो एक साथ और दोनों डूबे तो बर्बाद, तो बोले रिस्क है, फिर तो रिस्क कट ही नहीं सकता। बस वही समझाने की कोशिश कर। क्वेश्चन एग्जांपल से बात करें तो स्टॉक्स दिया है और स्टैंडर्ड डेविएशन दिया है। Calculate expected return and standard deviation of portfolio. अगर हम 60% पैसा लगाए ए में और 40% पैसा लगाए बी में, तो एक्सपेक्टेड रिटर्न में तो कोई दिक्कत नहीं है। 22, ये 22 होना चाहिए था, संभाल लेना आप। 22 into point six, fifteen into point four, तो कैलकुलेशन आप देख लोगे, आंसर आ रहा 19.2 या कुछ और भी आ सकता है, ठीक। अब बात करो स्टैंडर्ड डेविएशन की। वैसे तो स्टैंडर्ड डेविएशन का फॉर्मूला क्या होता है sir? Standard deviation of A square weight of A square plus standard, ये वाला फॉर्मूला तो बड़ा वाला फॉर्मूला, बट एक शॉर्टकट है। अगर दो स्टॉक के बीच में कोरिलेशन प्लस वन है, परफेक्ट पॉजिटिव है, तो आप सिंपल वेटेड एवरेज वाला भी फॉर्मूला लगा सकते हो। लेकिन ये फॉर्मूला तभी चलेगा जब दो स्टॉक के बीच में कोरिलेशन परफेक्ट पॉजिटिव हो। मतलब सिंपल करना है, दस इंटू पॉइंट सिक्स, जैसे एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालते थे वैसे स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लीजिए। उसकी वजह क्योंकि रिस्क नहीं कटेगा, और डेरिवेशन भी मैं समझाया था इस फॉर्मूले का जरूरत नहीं है सर अभी, ठीक है। लेकिन ये फॉर्मूला शॉर्टकट वाला फॉर्मूला, छोटा वाला फॉर्मूला तभी चल सकता है जब दो स्टॉक के बीच में परफेक्ट पॉजिटिव कोरिलेशन हो। यही मैंने आपको यहाँ लिखवा दिया, और ये भी लिखवा दिया है कि रिस्क रिड्यूस हो सकती है कि नहीं, नहीं हो सकती, ये सीधा वेटेड एवरेज हो जाएगी। अगर दो स्टॉक के बीच में कोरिलेशन परफेक्ट पॉजिटिव है तो रिस्क नहीं कट सकता, ठीक है सर। अब एग्जाम्पल नंबर 9 और कुछ समझने को मिलेगा इससे। Stock A, stock B, expect return है 30%, 20% और स्टैंडर्ड डेविएशन 20% और 5%, और कोरिलेशन क्या है? परफेक्ट नेगेटिव, यस यही तो चाहिए था सर। मतलब दो स्टॉक के बीच में कोरिलेशन परफेक्ट नेगेटिव है, एक बढ़ेगा तो दूसरा गिरेगा, दूसरा गिरेगा तो गम है, पर पहला वाला बढ़ेगा तो प्रॉफिट, तो रिस्क तो कम हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। ठीक, देख लेते हैं।
तो बोले calculate expected return and standard deviation of portfolio. अगर हम 60% पैसा ए में लगाते हैं, 0.6 इसमें लगाया और 0.4 इसमें लगाया, और कोरिलेशन क्या है, परफेक्ट नेगेटिव, तो बोल रहा है आप एक्सपेक्ट रिटर्न और स्टैंडर्ड डेविएशन निकालो। तो एक्सपेक्ट रिटर्न 30 इंटू पॉइंट सिक्स और 20 इंटू पॉइंट फोर, आंसर क्या आ गया 26%, एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो। सवाल ये है स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो कैसे निकलेगा? हमको कोई शॉर्टकट है कि बड़ा वाला फॉर्मूला ही लगाना पड़ेगा? मतलब standard deviation of A square into weight of A square, ये वाला फॉर्मूला लगाना पड़ेगा कि कोई शॉर्टकट है? कोई शॉर्टकट नहीं है देखा जाए तो, पर शॉर्टकट बनाया गया है। वैसे तो ये 100% मैं फिर से बोल रहा हूं, कोई कुछ भी क्यों ना बोले भाई, यही वाला फॉर्मूला लगाना बड़ा वाला, वेटेड एवरेज होता ही नहीं है। पर, पर समझाने के लिए आईसीएआई ऐसे किया, कुछ समझाना, इसलिए मैंने कहा एक और टेक्निक, वो टेक्निक बता रहा हूं, इसको भी मैं वेटेड एवरेज कर सकता हूं, पर यहां प्लस की जगह किसका साइन लगाना पड़ेगा, माइनस का। मतलब twenty into point six minus five into point four, और आंसर कितना आ गया, 10%। और सर अगर यहाँ माइनस का साइन आएगा, बाई चांस आ भी सकता है, आ सकता है, तो उसको इग्नोर करना पड़ेगा। सर क्यों? मैंने कहा ना जुगाड़ लगा के कर रहा है, एक्चुअल में फॉर्मूला यही वाला है, बड़ा वाला, ठीक ठीक है सर। तो आंसर कितना आ गया, 10%। तो बोलो कितना कमाओगे सर, 26%। डेविएशन कितना आएगा, 10%। सर आप तो बोल रहे थे रिस्क कम हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, कहाँ रिस्क खत्म हो गया? रिस्क तो है, और कितना परसेंट है, 10% है। उसके पीछे भाई फिर से समझने की कोशिश करना, अगर दो स्टॉक के बीच में कोरिलेशन परफेक्ट नेगेटिव है, परफेक्ट नेगेटिव, तो रिस्क खत्म हो सकता है 100%, लेकिन वो पूरा खत्म हो सकता है, जीरो हो सकता है रिस्क। लेकिन एक शर्त क्या है, शर्त है कि ये जो आप वेट लगा रहे हो ना, ये ऐसे नहीं लगा सकते, कुछ भी लगा दो और कहोगे रिस्क खत्म हो जाए तो नहीं होगा, भले ही कोरिलेशन परफेक्ट नेगेटिव क्यों ना हो, रिस्क खत्म हो, जीरो हो सकता है, उसके पीछे दो चीज चाहिए, एक तो कोरिलेशन क्या होना चाहिए, परफेक्ट नेगेटिव, और वेट भी क्या होना चाहिए, इस तरह से पैसा लगाना है, वेट भी ऑप्टिमम होना चाहिए। सर कैसे वेट कैसे निकालेंगे, समझा रहा हूं। डेरिवेशन करवाया था मैंने भाई, इस पोर्टफोलियो के स्टैंडर्ड डेविएशन क्या रखना हमको, zero. Standard deviation of A मालूम है क्या, यस, कितना, 20, वेट निकालना। और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ बी मालूम है कि यस, 5, वेट निकालना।
तो वेट निकाला इस डेरिवेशन से, ये डेरिवेशन किया मैंने और डेरिवेशन करके वेट ऑफ ए का फॉर्मूला बना standard deviation of B divided by दोनों का standard deviation. It means, it means मैं क्या कहना चाहता हूं सुन लो बच्चों, अगर दो स्टॉक के बीच में कोरिलेशन परफेक्ट नेगेटिव है, माइनस वन है, तो रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो कितना हो सकता है? जीरो हो सकता है। अगर आप दो स्टॉक के बीच में पैसा लगाते हो जिसका में कोरिलेशन क्या है, माइनस वन है, तो रिस्क जीरो हो सकता है, पर आपको वेट कैसे लेना पड़ेगा? ऑप्टिमम डाइवर्सिफिकेशन करना पड़ेगा। और ये कैसे निकाला जाता है? अगर मुझे वेट ऑफ ए निकालना है तो दूसरे का स्टैंडर्ड डेविएशन डिवाइडेड बाय दोनों का स्टैंडर्ड डेविएशन, यही मैंने लिखवा रखा है आपको, ठीक है। It means अगर मैं इसी क्वेश्चन की बात करूं, मुझे वेट ऑफ ए निकालना है तो दूसरे का स्टैंडर्ड डेविएशन कितना है, वेट ऑफ बी पांच डिवाइडेड बाय दोनों का स्टैंडर्ड डेविएशन कितना है, पच्चीस, तो वेट ऑफ ए निकल जाएगा, कितना आया पॉइंट टू, और वेट ऑफ बी कितना आया पॉइंट एट। अगर हम पॉइंट टू बीस परसेंट पैसा किस में लगाएं, ए में, और अस्सी परसेंट पैसा किस में लगाएं, बी में, तो एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो कितना आएगा ट्वेंटी टू परसेंट, पर स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो कितना जाएगा जीरो। ठीक है सर, क्या समझे? पहला सुनना पड़ेगा सर, अगर दो स्टॉक के बीच में कोरिलेशन परफेक्ट पॉजिटिव है तो रिस्क नहीं कट सकता, ये सिर्फ वेटेड एवरेज है। और दो स्टॉक के बीच में कोरिलेशन परफेक्ट नेगेटिव है, परफेक्ट नेगेटिव मतलब माइनस वन, तो रिस्क कट के जीरो हो सकता है, इसको बोलते हैं जीरो रिस्क पोर्टफोलियो। शर्त है कि आपको वेट निकालना पड़ेगा, पैसा कितना कितना लगाना है ये सोचना पड़ेगा, और ये सोचने के लिए फॉर्मूला दूसरे का स्टैंडर्ड वेट ऑफ ए निकालना तो दूसरे का स्टैंडर्ड डेविएशन डिवाइडेड बाय दोनों का standard deviation. Example number ten, stock A stock B पच्चीस परसेंट, चालीस परसेंट, दस परसेंट, अठारह परसेंट, माइनस वन है, तो आपको बनाना है zero risk portfolio. It means वो बोल रहा है कि पहले वेट निकालो, निकाल लेंगे, ऐसा वेट निकालो कि रिस्क क्या आ जाए जीरो, और उसके बाद जो वेट निकला है उससे एक्सपेक्ट रिटर्न निकालिए और रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो निकालिए। ठीक है, तो ये मैंने होमवर्क के रूप में दिया था और बच्चों ने ये बना लिया था, आंसर ये था। आप बना लोगे? हाँ सर हम बना लेंगे। ठीक है जी, ठीक है। तो बात होगी परफेक्ट पॉजिटिव की, बात होगी परफेक्ट नेगेटिव की। हम कौन सा थ्योरी पढ़ रहे हैं? हम पढ़ रहे हैं मॉडर्न पोर्टफोलियो थ्योरी।
तो क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करते हैं। सर पहले क्वेश्चन नंबर थ्री कर रहे हैं, यस। लिखा mister A is interested to invest, कितना रुपए इन्वेस्ट करना है, एक lakh in the security market. He selected two security, दो स्टॉक सेलेक्ट कर रहे हैं, बी और D. For this purpose the risk return profile of this security are as follows. Risk return profile दिया हुआ और क्या क्या दिया है, बी और डी, उसका स्टैंडर्ड डेविएशन दिया और दोनों का एक्सपेक्टेड रिटर्न दिया हुआ, सीवी दिया हुआ दोनों के बीच में, सीवी नहीं कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन, मतलब सर कोरिलेशन दिया हुआ है, ऐसा बोलो ना आप, कोएफिशिएंट ऑफ रिलेशन। ये कोएफिशिएंट से मैं मुझे गड़बड़ हो गया था, कोरिलेशन दिया है, कोरिलेशन कितना दिया है, पॉइंट वन फाइव। ना तो परफेक्ट पॉजिटिव है ना तो परफेक्ट नेगेटिव। बोले यार कोरिलेशन हम बता रहे हैं ना पॉइंट वन फाइव, हमने कहा हमको वेट बताना है कि बोले वेट भी, वेट्स कितना रहेगा वो भी वो भी हम बता रहे हैं। हमने कहा ठीक है, बस बोले आप एक्सपेक्ट रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो निकाल दीजिए और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो। वाह, ना तो परफेक्ट पॉजिटिव है ना तो परफेक्ट नेगेटिव है, तो फॉर्मूला कौन सा लगेगा, बड़ा वाला, कौन सा वाला sir, A plus B square वाला फॉर्मूला लगेगा। किसके लिए, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो निकालने के लिए। ठीक है, ठीक। You are required to calculate the portfolio return निकालना है आपको, portfolio return of the following portfolio of B and, और उन्होंने पाँच टाइप का पोर्टफोलियो बनाया है, ठीक। और इसके अलावा उसने बोल रहा है कि कौन सा बेस्ट होगा, किसके पॉइंट ऑफ व्यू से, रिस्क और रिटर्न दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से। जिस पोर्टफोलियो में रिटर्न ज्यादा होगा वो बेस्ट, जिस पोर्टफोलियो में रिस्क कम होगा, रिस्क के वो रिस्क के हिसाब से बेस्ट, रिस्क कम होगा तो वो बेस्ट हो जाएगा। पहला पोर्टफोलियो, बोले पहला पोर्टफोलियो है कि हम पूरा की पूरा पैसा किसमें लगा दे, बी में। वाह, तो इसमें सोचना क्या यार। सर अब बताओ कोई कि, कितना आएगा बी से, सर बारह परसेंट आएगा, और कितना रिस्क आएगा, दस परसेंट आएगा। इसमें क्या सोचना, ये तो दिया हुआ है। ऐसे क्वेश्चन आते हैं सर, हाँ आते हैं, बनते नहीं है बच्चों से, पोर्टफोलियो छोड़ के जाते हैं करके। ये मैंने फॉर्मूला लिख दिया है, पर जो बोला उसके हिसाब से अगर आप पूरा पैसा किसमें लगा रहे हो, बी में, तो रिटर्न कितना आएगा बारह परसेंट और डेविएशन कितना आएगा दस परसेंट। अगर आप फिफ्टी परसेंट और फिफ्टी परसेंट लगा रहे हो तो ये कर लिया फिफ्टी फिफ्टी, और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो का सीधे ही बात बड़ा वाला फॉर्मूला।
ठीक सर, इसमें कुछ गलती हो सकती है, गलती किया इस क्वेश्चन में भी बच्चों ने गलती किया, बताऊं क्या गलती किया, कैलकुलेशन मिस्टेक। सर वो कैसे हो सकता है? वो ऐसे हो सकता है कि जब आप डेविएशन निकालने जा रहे थे ना, तो आपने एक्सपेक्टेड रिटर्न यहाँ लिख दिया था, पता नहीं आपको याद होगा कि नहीं, पर मुझे याद है कि बच्चों ने मेरे सामने बैठ के क्या क्या गलती किया था। It mean जब स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो निकालने जा रहे हैं तो गलती से यहाँ बारह लिख दिया। यार देखने में हो जाती है ना गलती, मुझसे भी होता है, आपसे भी हो सकता है, ये गलती हो सकती है। पचहत्तर परसेंट और पच्चीस परसेंट और हंड्रेड परसेंट, और मेरे ख्याल से बेस्ट कौन सा ये कर लोगे, टाइम पास क्वेश्चन था, पर इसमें भी गलतियां हो जाती है। चले जी आगे, क्लास नंबर फोर। बाप रे बाप सर थक गए हम लोग तो, बस खत्म होने वाली है भाई। इसलिए ना मैं ना रिवीजन ना पार्ट पार्ट में करवाता हूँ, एक साथ मेरे लिए भी बोलना मुश्किल होता है, एक साथ आपके लिए भी झेलना मुश्किल होता है, ठीक है। तो एटलीस्ट इतना कर ले यार, हमको मालूम है पांच घंटे में खत्म करना, आज पहली क्लास है पोर्टफोलियो के रिवीजन की, तो जितना हो सकता हम कर लेते हैं। अब हमने क्या किया, अब हमने क्वेश्चन उठाया और क्वेश्चन नंबर कौन सा, टू। अब यहां ध्यान से समझना, consider the following information on two stocks X और वाई, एक्स और वाई, एक्स वाई 2016 2017, वाई 2016 2017। मांगा क्या है, मांगा the expected return on a portfolio, portfolio का रिटर्न बताइए। अगर आप एक्स में पैसा लगा रहे हो 40 परसेंट और आप वाई में लगा रहे हो 60 परसेंट, पोर्टफोलियो का रिटर्न कैसे बताए सर? पहले तो इंडिविजुअल स्टॉक का रिटर्न हमको नहीं मालूम, ये तो दिया है ना 10 परसेंट, बेटे ये जो दिया ये 2016 का दिया और ये वाला 2017 का दिया, मुझे तो फ्यूचर का चाहिए ना, तो इसका क्या करना पड़ेगा मुझे एवरेज, इसका भी एवरेज करना पड़ेगा, इसका भी एवरेज करना पड़ेगा और फिर काम करना पड़ेगा, ठीक। और इसका जो एवरेज आएगा इसमें कितना परसेंट लगा, सिक्सटी परसेंट, फोर्टी परसेंट, और इसमें कितना लगा, सिक्सटी परसेंट हो जाएगा। सर तो बच्चों ने इसमें गलती किया है, हाँ इस क्वेश्चन में आप कैसे, अब गलतियां करने से थोड़ी ना बच सकते हो। बच्चों ने तो हद कर दिया, उन्होंने ऐसा ऐसा एवरेज कर दिया था एग्जाम में। एग्जाम में क्या मेरे क्लास में की बात कर रहा हूं, ऐसी भी गलती होती। हाँ सर, हाँ आप this plus this divided by two कर देंगे, एवरेज ऐसे नहीं भाई, इधर एक्स है इधर वाई है, एवरेज ऐसे नहीं होता है, एवरेज तो ईयर का होता है ना। हाँ क्योंकि अभी तक हम जो एग्जाम्पल कर रहे थे इधर वन लिखते थे इधर टू लिखते थे, तो ऐसे एवरेज कर रहे थे।
सर ऐसे कैसे हो सकता, बताऊँगा, आपका टेस्ट लूँगा था। स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना, किसका निकालना, पोर्टफोलियो का नहीं भाई, वो बोल रहा पहले अलग अलग स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना। सर टेबल बनाना पड़ेगा ना, बोलो हाँ टेबल बनाना, और फिर कोवेरियंस निकालना है, फिर कोरिलेशन निकालना है, सब तो पूछ लिया है। स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो भी पूछ लो, हाँ स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो भी निकालना। करे क्वेश्चन, यस। तो बस सिंपल था क्वेश्चन में कुछ नहीं था, बस गलती क्या हो सकती थी वो मैंने आपको बताया, गलती क्या हो, हुई है वो भी मैं आपको बता चुका हूँ। गलती बस ये है कि पहले साल का 10 ले लिया, दूसरे साल का 12 ले लिया, उसके अलावा इस क्वेश्चन में कुछ ऐसा नहीं है कि आपसे हो नहीं सकता। ये क्वेश्चन आप कर लोगे, मुझे पूरी उम्मीद है। ठीक है सर, अब यहां से एक कॉन्सेप्ट है, ये खत्म हो गया। अब ये वाला कॉन्सेप्ट सुनना। हाँ सर बोलो। फाइनली हमको एक बात समझ में आई, अगर दो स्टॉक के बीच में पॉजिटिव कोरिलेशन है तो रिस्क नहीं कट सकता, बिल्कुल वेटेड एवरेज कर लेंगे। अगर दो स्टॉक के बीच में परफेक्ट नेगेटिव कोरिलेशन है माइनस वन, तो सर रिस्क घट के जीरो हो सकता है, लेकिन सर उसके लिए हमको प्रॉपर वेट देना पड़ेगा, और वेट निकालने का फॉर्मूला था दूसरे का स्टैंडर्ड डेविएशन डिवाइडेड बाय दोनों का स्टैंडर्ड डेविएशन। ये तो दो कैटेगरी हो गई। सर ऐसा इस दो स्टॉक्स जिसके बीच में पॉजिटिव परफेक्ट पॉजिटिव भी कोरिलेशन नहीं है और परफेक्ट नेगेटिव भी नहीं है, तो रिस्क कम हो सकता है कि हाँ कम हो सकता है, उसके लिए भी प्रॉपर वेट देना पड़ेगा। तो सर रिस्क जीरो हो सकता है, जीरो नहीं हो सकता, कम हो सकता है। इसलिए वो जो पोर्टफोलियो बनेगा ना प्रॉपर वेट देके, उसको मैं जीरो रिस्क पोर्टफोलियो नहीं बोलूंगा, उसको मैं बोलूंगा minimum risk portfolio. It means अगर कोरिलेशन दो स्टॉक के बीच में ना तो परफेक्ट पॉजिटिव है ना तो परफेक्ट नेगेटिव है, then risk of portfolio can be reduced but not zero with the help of diversification. और इसको मैं क्या नाम दूंगा, मिनिमम रिस्क पोर्टफोलियो। तो सर वेट कितना कितना दिया जाए, बस वेट कितना निकाला जाएगा। तो याद है मैंने वेट का फॉर्मूला वन बताया था, यस सर, स्टैंड दूसरे का स्टैंडर्ड डेविएशन डिवाइडेड बाय दोनों का स्टैंडर्ड डेविएशन। पर ये फॉर्मूला कब लगता, अगर परफेक्ट नेगेटिव होता तो, और पॉजिटिव होता तो वेट निकालने की जरूरत ही नहीं। पर ये ना परफेक्ट नेगेटिव है ना पॉजिटिव है, तो वेट निकालने का फॉर्मूला कुछ अजीब सा है। उसने इसको स्क्वायर कर दिया, रटवा रहा हूं अभी, रटवा रहा हूं, रटवा रहा हूं, स्क्वायर कर दिया, माइनस किया कोवेरियंस ए बी और यहां माइनस किया टू कोवेरियंस ए बी। ये है वेट निकालने का फॉर्मूला।
सर ये फॉर्मूला कैसे बना, क्लास में बात हो चुकी है इस मैटर पे, ठीक, वो मैं समझा चुका हूँ, अभी मैं डेरिवेशन पे नहीं जा रहा हूँ, ठीक है जी। चले, यस, एक एग्जांपल से इस बात को मैंने समझाने की कोशिश किया था कि यार स्टॉक ए है, स्टॉक बी है और का रिटर्न दिया है, ऐसे स्टैंडर्ड डेविएशन कोरिलेशन है 0.15, तो हमको निकालना है मिनिमम रिस्क पोर्टफोलियो, ठीक है सर, और हमें क्या निकालना, एक्सपेक्टेड रिटर्न और रिस्क ऑफ सच पोर्टफोलियो। तो ये फॉर्मूला बनेगा मिनिमम रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो का। क्यों बनेगा मिनिमम रिस्क पोर्टफोलियो? क्योंकि कोरिलेशन क्या है, ना तो परफेक्ट पॉजिटिव ना तो परफेक्ट नेगेटिव। इस फॉर्मूले से निकल आया weight of B point two zero, अगर ये पॉइंट टू जीरो तो ये पॉइंट एट जीरो आ गया, तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव नाइन। और इसी के साथ साथ हमने स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो भी निकाला होगा और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो आ गया 4.62। मेरी सलाह फिर से यही सलाह है आपसे कि प्लीज कैलकुलेटर चला लो, ठीक यार, वीडियो पॉज करके देख सकते हो ना आप, वीडियो पॉज कीजिए, कैलकुलेटर उठाइए, कम से कम टाइम नहीं है, मैं जानता हूँ आप बिजी लोग हो, टाइम नहीं है आपके पास, पर कैलकुलेटर चलाकर तो देख लो कि ये आंसर आ रहा है कि मुझसे तो न जाने कितने कैलकुलेशन मिस्टेक होती है, मुझसे तो होती है भाई। ठीक है सर, तो अब क्वेश्चन चले। Yes sir, question number 4। देखिए, investor has decided to invest, कितना रुपया इन्वेस्ट करना, 1 लाख, दो कंपनी में एबीसी और एक्स वाई जेड, और प्रोबेबिलिटी दिया है और एबीसी का रिटर्न दिया और एक्स वाई जेड का रिटर्न दिया। सबसे पहले आपको रिटर्न निकालना और रिस्क निकालना है, किसका, इंडिविजुअल का, ठीक है, और फिर किसका निकालना है, पोर्टफोलियो का। तो कितना कितना लगाना है सर पोर्टफोलियो, लिखा है इक्वल प्रोपोर्शन। हो जाएगा क्वेश्चन, हाँ होमवर्क है जी, स्टडी मैट में भी था, पीएम में भी था, आरटीपी में मई 2019 में आया था, हो जाएगा, कर लोगे, ठीक है सर। तो मैं सॉल्यूशन हटा देता हूँ इसका। अब ऐसा हो सकता है, अब सुनो आखिरी बात कर लूं, यस सर, फाइनली यार ये समझ में आया सर, कहानी खत्म करें क्या, यस, कि दो स्टॉक के बीच में, दो स्टॉक में पैसा लगाना, परफेक्ट पॉजिटिव है तो क्या करना, परफेक्ट नेगेटिव है तो क्या करना, अदर देन हो तो कोई क्या करना, हो गया ये, हो गया सर। सर कसम खाए कि दो स्टॉक में पैसा लगाएँगे, हम तीन में भी तो लगा सकते हैं। अगर तीन में पैसा लगाते हैं तो क्या निकलेगा एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो, कुछ नहीं है, expected return of A into weight of A, expected return of B into weight of B और expected return of C into weight of C. पर स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो मतलब A plus B plus C square आया नहीं आज तक, आ गया तो A plus B plus C square मालूम है ना। कॉम्बिनेशन बनाएँगे सर, कॉम्बिनेशन ए का बी के साथ, ए का सी के साथ और फिर बी का सी के साथ, मतलब standard deviation of A into weight of A, standard deviation of B into weight of B और standard deviation of C into weight of C है सी।
फिर ए और बी और कोवेरियंस ए बी, फिर ए के साथ सी का कोवेरियंस ए सी, फिर बचा क्या बी के साथ सी का कोवेरियंस बी सी। ठीक है, हाँ बोलो ना यार, हाँ सर बना लोगे। एग्जाम्पल नंबर ट्वेल्व होमवर्क है, कर लोगे आप। ठीक है, यही मैंने किया था, ये हो जाएगा, फाइनल हो गया। इसी में मॉडर्न पोर्टफोलियो थ्योरम है। इस बार कॉर्नर थ्योरम का क्वेश्चन आया था, corner theorem minimum variance portfolio करके, वो करवाऊँगा आगे, अभी रिवीजन में आ जाएगा वो सब कुछ। अब और एक कॉन्सेप्ट है इसमें, ये वाला खत्म हो गया काम, अब आखिरी आखिरी बात चल रही है, और कॉन्सेप्ट का नाम था efficient portfolio and optimum portfolio. Sir ये है क्या चीज यार, एक बात बताओ, आप बोल रहे हैं कि दो स्टॉक में पैसा लगाना चाहिए या तीन स्टॉक्स में पैसा लगाना चाहिए, ठीक है, एग्री हम। तो सर सौ स्टॉक हो गए, कितना जाने कितने स्टॉक्स, और हम उसमें से दो या तीन कैसे चुने, किन किन का स्टैंडर्ड डेविएशन निकाले, किन किन का कोरिलेशन निकाले, ए का बी के साथ, ए का जेड के साथ, ए का सी के साथ, कैसे करेंगे सर? तो मॉडर्न पोर्टफोलियो थ्योरी में ही एक बात लिखी हुई कि सुनो ना, हम कब कह रहे हैं कि सौ स्टॉक, सौ में से जो काम के नहीं है उसको पहले हटा दो। मैंने कहा वाह, हाँ, जो काम के है उसी स्टॉक को सेलेक्ट करो, और जो काम के स्टॉक है उसको मैं नाम दे रहा हूँ एफिशिएंट स्टॉक्स या एफिशिएंट पोर्टफोलियो। पूरे हंड्रेड में से कुछ ऐसा जुगाड़ करो कि देखते ही हट जाए, देखते ही आपको देखते ही समझ में आना है यार ये स्टॉक गंदा है, इसको नहीं हटाइए। अब जो स्टॉक्स है एफिशिएंट उसमें से बेस्ट निकालो, उसको बोलते हैं ऑप्टिमम पोर्टफोलियो। सर समझ में नहीं आया, समझा रहा हूँ। मान लो अकाउंटिंग का टेस्ट ले रहा हूँ, अकाउंटिंग का, अकाउंटिंग, और कोई भी आकर देख सकता है। एफिशिएंट का मतलब यार जिसका आपस में कंपटीशन हो, कोई भी उस अकाउंटिंग का टेस्ट दे सकता है। ठीक है, बड़े सारे लोग टेस्ट देने आए, देखते कौन जीतता है। सीए लोग भी आ गए, जो CA Final में है वो बच्चे भी आ गए, बोले अकाउंटिंग का टेस्ट है हम जीतेंगे। हद तो तब होगी इलेवेंथ वाला बच्चे भी आकर बैठ गए, कुछ टेंथ वाले बच्चे भी आए जिन्होंने अकाउंटिंग भी नहीं पढ़ा। अब एक बात बताऊँ, क्या मैं इन सब में से निकाल सकता हूँ कि जिसमें कौन-कौन जीतने वाला है? हाँ सर, सीए हो सकता जीत जाए, सीए सीएमए वाला भी बच्चा है, सीएस वाला भी बच्चा है, पर मैंने टेंथ इलेवेंथ वाले बच्चों को हटा दिया। It means जो मुझे जिसके बीच में कंपटीशन हो ही नहीं सकता उसको वैसे ही हटा दो।
बचे हुए उसमें से किसी एक को निकाल लूँगा ऑप्टिमम। बात समझ में आ रहा है ना? एफिशिएंट का मतलब जिसका आपस में कॉम्पिटिशन है, इनएफिशिएंट का मतलब है ही नहीं। सर फिर भी इसके थ्रू समझाने की कोशिश करो। यहाँ लिखा हुआ है, मैं ये नहीं पढ़ रहा हूँ, मैं एक एग्जाम्पल से बात करूँगा। एग्जाम्पल नंबर थर्टीन, ध्यान से देखो, A B C D E F, कितने स्टॉक्स हैं? A B C D E F, पांच छह स्टॉक्स। इसमें से मुझे ऐसे स्टॉक्स हटा देना है जिसको मैं देखते ही काट दूंगा। सर जैसे सबसे पहले रिटर्न को ढूंढिए, थर्टीन है तो कहीं और भी थर्टीन लिखा हुआ है क्या? मैं पहले रिटर्न पे फोकस करूंगा। सर ए में थर्टीन है, कहीं और भी थर्टीन नहीं लिखा हुआ है, कोई बात मतलब मैं ये कह रहा हूं देखो अच्छे से क्या एक बराबर रिटर्न दिखाई दे रहा है कि हाँ सर बी में भी अठारह परसेंट है और डी में भी अठारह परसेंट है, एक बराबर। अब फिर जैसे ही अठारह दिखा ना तो फिर रिस्क देखो इधर कितना है सेवन और इधर कितना है सिक्स। अगर मैं कह रहा हूं इन दोनों में से ही कोई स्टॉक को चुनना होता तो आप कौन सा स्टॉक चुनते? सर हम डी को और बी में से हम बी को कट कर देते हैं। क्यों? क्योंकि सर बी की अपेक्षा डी अच्छा है, because D provide same return, same return अठारह percent at lower risk. Yes, तो डी तो बी तो हम सेलेक्ट नहीं करते। और देखो तो फाइनली ये कट गया क्या? यस ये कट गया, ये इनएफिशिएंट है। और चुन चुनते और थर्टीन और एक बराबर तो रिटर्न मुझे दिख नहीं रहा। चलो रिस्क देखो, ये भी पांच ये भी पांच, ये पांच परसेंट रिस्क पे तेरह परसेंट और ये पांच पे चौदह, तो सर ये ए भी काट दो। यस, क्यों? Because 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 C provide higher return at lower risk, है ना यार। यस सर। अब इसमें देखो क्या एक जैसा दिख रहा है? नहीं सर, अभी भी तो हम सीवी निकाल सकते हैं। मैं कहता हूँ सीवी बाद में निकालना है सर, पहला काम क्या है, देखते ही कुछ कट सकता है क्या, जरा सोचो। तीन परसेंट डेविएशन, उस पर रिटर्न कितना है ग्यारह, हाँ कम रिस्क तो कम रिटर्न, फिर छह परसेंट तो ज्यादा रिटर्न, नहीं तीन से पांच पे तो ज्यादा, फिर छह पे तो और ज्यादा, फिर बाईस पे पच्चीस। अभी मैंने जो निकाला वो मैंने क्या निकाला, मैंने निकाला ये, और इसका नाम क्या है, इसका नाम है एफिशिएंट, एफिशिएंट पोर्टफोलियो।
ठीक है, एफिशिएंट। अब इसमें से मैं बेस्ट निकालूंगा कि इसमें से कोई एक निकालो, कुछ तो मैंने देखते ही हटा दिया। तो सबसे पहला काम क्या होगा, सबसे पहला काम होगा आप एफिशिएंट पोर्टफोलियो निकालो, और जैसे ही निकल गया तो फिर इसमें से बेस्ट निकालो। बेस्ट निकालने का तरीका एक तो या तो सीवी के बेसिस पर, सीवी तो आपको आता है, सीवी जिसका कम होगा इसमें से वो बेस्ट होगा, ऑप्टिमम। या तो जरूरत पड़ने पे कौन सा रेशो, अगर रिस्क फ्री रेट दिया है तो शार्प रेशो के बेसिस पे। शार्प रेशो क्या बोलता है कि सर रिस्क फ्री का मतलब रिस्क है ही नहीं, पर किसी स्टॉक में ज्यादा रिटर्न मिल रहा है, रिस्क फ्री रेट है मान लो छह परसेंट, पर मिल रहा है कितना, fourteen, fourteen minus six, yes sir, मिल रहा है कितना एक्स्ट्रा मिल रहा है सर, आठ परसेंट एक्स्ट्रा मिल रहा है। क्यों मिल रहा है आठ परसेंट? यार रिस्क फ्री पे तो छह मिल रहा था सर, उधर रिस्क नहीं था ना यार, इधर रिस्क है इसलिए तो ज्यादा मिल रहा है। तो ये जो एक्स्ट्रा मिल रहा है वो कितने रिस्क पर मिल रहा है सर, पांच परसेंट पे रिस्क पे मिल रहा है। इसको बोला जाता है शार्प रेशो। मैं करवाऊंगा, आगे करवाऊंगा, सी ए पी एम जब पढ़ेंगे वहां शार्प रेशो आएगा, ठीक है। तो या तो डिसीजन किस बेसिस पे लोगे, सीवी क्या होना चाहिए कम, या तो शार्प रेशो वो क्या होना चाहिए हाई, ठीक, जो भी आएगा वो बेस्ट है। फाइनली ये निकला, यस सर। हमने क्या निकाल लिया, एफिशिएंट सिक्योरिटी। अब क्या निकालना, ऑप्टिमा, या तो सीवी के बेसिस पे या तो रिस्क फ्री रेट दिया है तो किस बेसिस पर, शार्प रेशो के बेसिस पर। वही बताया, सबसे पहले क्या निकाल लिया मैंने, एफिशिएंट, और क्या बताया कि सिक्योरिटी ए जो है वो इनएफिशिएंट है, वो तो आपको मैंने समझा चुका था, ठीक है। एफिशिएंट पोर्टफोलियो हो गया सी डी ई एफ, और उसके बाद सीवी यूज किया। सीवी किस पे यूज करना, इन्हीं पे, सी डी ई एफ पर। और सीवी निकाला मैंने, और सीवी में सबसे कम सीवी ये आया, तो मेरे लिए ऑप्टिमम कौन सा हो गया, ई। या तो शार्प रेशो निकाला और हाईएस्ट शार्प रेशो कहाँ आया सर, यहाँ आया, तो ये हाईएस्ट ऑप्टिमम हो गया, ठीक, सिंपल है, ठीक है सर। क्वेश्चन नंबर सेवन पढ़े, बस मुझे ये बता दो कौन कौन सा कट सकता है। एफिशिएंट एक क्वेश्चन तो बनाने का बनता है भाई। A B C D E sir आठ और आठ कौन सा कटेगा सर, याद है मैं ऐसा, या तो फिर एफिशिएंट फ्रंटियर भी मैंने करवाया था, ऐसे सेलेक्ट करते थे हम स्टॉक, और फिर ऐसा बनता था कि यार ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला, जो हायर कर्व पे रहता था उसको हम सेलेक्ट करते थे, इसको बोलते थे एफिशिएंट फ्रंटियर। आता नहीं है ग्राफ, पर मैंने क्लास में करवा रखा है। खैर मैं इस क्वेश्चन पे आ रहा हूँ।
सॉरी थोड़ा फास्ट हूँ, जरूरी है, पता लगा जितने टाइम की क्लास उतने टाइम का रिवीजन हो गया। पाँच घंटे से ज्यादा नहीं पढ़ाऊँगा, रिवीजन मैंने कसम खा के रखा हूँ। ठीक है सर, कौन कौन सा कट सकता है सर? आठ और आठ, सर ये चार परसेंट पे आठ की कमाई, ये तो पाँच परसेंट सर, बी काटो। यस सर, ये और सुनो, चार और चार है ना, हाँ सर पहले इसको भी देख लेते, चार और चार सर ये डी भी कट जाएगा, समझ रहे हो, चार पे आठ और चार पे चार ही सर ये भी काट दो। ठीक सर, लिखेंगे कैसे उसको बहुत प्यार से कराओ, क्योंकि हमको दिक्कत ना सिर्फ लिखने में ही होती। तो अब लिखोगे कैसे, मैं पहले मैं रिस्क देख रहा हूँ, तो देखो यहाँ आठ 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 आठ, कौन कौन सा कट सकता है सर? चार पे आठ है, मतलब हम बी काट सकते हैं और एफ भी काट सकते हैं। अब मुझे लिखना है कि मैंने बी और एफ को क्यों हटाया, तो मैं ये लिखूँगा security B and F are inefficient because A provide same return at lower risk. ठीक, अब और देखो और कुछ हो सकता है क्या, और कुछ हो सकता है, यह चार यह चार, तो क्या ये भी कट सकता है? यस सर। डी क्यों हटाया? D is inefficient because security A provide higher return at same risk. लिखना पड़ेगा ये आपको। अब कुछ कट सकता है कि सर ये चार परसेंट पे आठ, रिस्क चार तो रिटर्न भी आठ, फिर रिस्क बढ़ा तो रिटर्न भी बढ़ा, फिर रिस्क बढ़ा तो रिटर्न भी बढ़ा, तो एफिशिएंट क्या आ जाएगा सर? ए, सी और ई, दिस इज एफिशिएंट. ठीक है, ठीक है सर, वो लिख लोगे आप। फिर बोल रहा एज्यूमिंग परफेक्ट, यहाँ पॉजिटिव शब्द लिखा है, अगर परफेक्ट पॉजिटिव कोरिलेशन है किस किस के बीच में, तो ए में हम पचहत्तर परसेंट पैसा लगा रहे हैं, सी में पच्चीस परसेंट पैसा लगा रहे हैं। या तो हम एक पोर्टफोलियो बनाएँ जिसमें हम ए और सी में इन्वेस्ट कर दे, ए में पचहत्तर परसेंट और सी में पच्चीस परसेंट, तो हम एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाल ले पोर्टफोलियो का और स्टैंडर्ड डेविएशन भी निकाल ले पोर्टफोलियो का, और उसका कंपैरिजन बोले या तो आप हंड्रेड परसेंट ई में लगाओ, और ई का तो हमको पता है ऑलरेडी। ठीक, तो हमको क्या क्या करना है, ए में पचहत्तर परसेंट लगा रहे हैं और सी में पच्चीस परसेंट, तो देखते पोर्टफोलियो का कितना आ रहा है आंसर।
तो सर उस हिसाब से देखा जाए तो पोर्टफोलियो का रिटर्न आ रहा है नाइन परसेंट, ठीक, जबकि सी में पैसा लगाएँगे तो उसमें भी कितना आ रहा है नाइन परसेंट, ठीक है सर। अब पोर्टफोलियो का रिस्क कितना आ रहा है, क्योंकि परफेक्ट पॉजिटिव कोरिलेशन है तो छोटा वाला फॉर्मूला लगा सकते हैं। सर इसका रिस्क आ रहा है छह परसेंट, जबकि सी में पैसा, ई में पैसा लगा रहा है तो पांच परसेंट, तो सर पोर्टफोलियो में नहीं लगाएंगे, ई में लगाएंगे, बात खत्म, ठीक है ठीक है। ये तो वही वाला क्वेश्चन एग्जांपल, इसको कट कर दिया, डबल डबल आ गया। ओहो, तो हमारा मॉडर्न पोर्टफोलियो थियरी खत्म हो गया। एक बार देखें कि क्या सीखा है, रिवीजन, रिवीजन का रिवीजन करवा दो, ठीक है, पांच मिनट में क्या पढ़ा था, पांच मिनट भी नहीं लगेगा, सुन लो सुन लो। सर हमें हमारा टारगेट था मॉडर्न पोर्टफोलियो थियरी का कि हमें ऐसे स्टॉक में पैसा लगाना है जिसमें कोरिलेशन नेगेटिव है, यस। उसके लिए पहले सर हमको सिंगल स्टॉक के विषय में पढ़ना जरूरी हो गया था, यस। और सिंगल स्टॉक का सबसे पहले हमें एक्सपेक्टेड रिटर्न और स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना पड़ता। तो सर या तो हमको एक्सपोस्ट डेटा दिया रहेगा या तो हमको एक्स एंटी डेटा दिया रहेगा, ठीक, या तो पास्ट इंफॉर्मेशन दिया रहेगा या तो हमको फ्यूचर प्रोबेबिलिटी दिया रहेगा। तो अगर एक्सपोस्ट डेटा दिया तो सबसे पहले हमें परसेंटेज निकालना पड़ेगा, और परसेंटेज निकालने का फॉर्मूला था P one minus P zero, इस तरह से हम परसेंटेज निकाल लेते हैं, फिर उसका एवरेज कर लेते हैं और फिर उसका स्टैंडर्ड डेविएशन कर लेते हैं। शर्त यह है कि हमको डिवाइडेड बाय क्या करना होता है, एन, ठीक है, डिवाइडेड बाय एन करना होता है। कलर दूसरा ले लूंगा, अच्छा ठीक है सर। अगर प्रोबेबिलिटी दिया है सर तो पी एक्स हो जाएगा, मतलब कसम खाते कि divided by x, divided by N नहीं करेंगे। और कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन का formula standard deviation divided by x bar, कहाँ काम आता था, कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है तब काम आता है। फिर हमने सीखा कि चलो यार मेन मुद्दे की बात तो कोरिलेशन है, यस, तो कोरिलेशन निकालते हैं। पहले क्या करेंगे, कैलकुलेशन, और फिर हम कॉन्सेप्ट पे चल देंगे। तो हमने कोरिलेशन निकाला, कोरिलेशन के लिए हमें जरूरत किसकी पड़ती थी, कोवेरियंस। और कोवेरियंस कैसे निकाला जाता था, x minus x bar y minus y bar, sum कर लेना उसका, या तो डिवाइडेड बाय एन होगा या तो मल्टीप्लाई किससे होगा, प्रोबेबिलिटी से। और एक बार कोवेरियंस निकल गया तो फिर हम क्या निकाल लेते थे, कोरिलेशन। कोरिलेशन में हम क्या करते थे, कोवेरियंस को स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एक्स और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ वाई से डिवाइड कर देते थे। अब हमारा एक चीज और हमको याद रही कि जब भी स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो लगेगा, मांगेगा स्टैंडर्ड, तो ये वाला फॉर्मूला हमको यूज करना है। मतलब हमें हमेशा कौन सा फॉर्मूला यूज करना है, ए प्लस बी स्क्वायर वाला, ठीक है, ठीक है सर। तो अब कोरिलेशन पे बात आई, कॉन्सेप्ट दिया था या तो परफेक्ट पॉजिटिव हो या तो परफेक्ट नेगेटिव हो या तो अदर्स हो।
अगर परफेक्ट पॉजिटिव है तो रिस्क कम नहीं हो सकता और स्टैंडर्ड डेविएशन का शॉर्टकट वाला फॉर्मूला लगा सकते हो, standard deviation of weighted average वाला, रिस्क कम नहीं हो सकता, तो इसके लिए वेट का तो कोई फॉर्मूला हो ही नहीं सकता। अगर परफेक्ट नेगेटिव है तो फिर वेट, तो फिर रिस्क क्या हो सकता है, जीरो हो सकता है। It means zero risk portfolio बनेगा, जीरो रिस्क पोर्टफोलियो। और वेट का क्या फॉर्मूला था, दोनों का स्टैंडर्ड, सॉरी दूसरे का स्टैंडर्ड डेविएशन डिवाइडेड बाय दोनों का स्टैंडर्ड डेविएशन। और सर इसमें स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो का फॉर्मूला प्लीज बड़ा वाला ही लगाना, आईसीएआई ये वाला फॉर्मूला यूज करता है। सर ना तो पॉजिटिव है ना तो नेगेटिव है, कुछ अदर्स है, तो क्या रिस्क कम कर सकते हैं या जीरो नहीं कर सकते, उसको बोलते थे हम मिनिमम रिस्क पोर्टफोलियो। और वेट का फॉर्मूला डेंजर वाला था, ठीक है। इसके अलावा क्या पढ़ा, एफिशिएंट और ऑप्टिमम। खत्म मॉडर्न पोर्टफोलियो थियरी। कल की क्लास में होगा सीएपीएम, परसों की क्लास में होगा आर्बिट्रेज एपीटी और portfolio rebalance. Efficient market hypothesis मैं यहां नहीं करवाऊंगा, वो सिक्योरिटी एनालिसिस के साथ में करवाऊंगा, वहां जब रिवीजन होगा तब। और इसके अलावा एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस के अलावा एक टॉपिक और भी था जो मैं पहले यहाँ कवर करता था, वो था शार्प ऑप्टिमाइजेशन मॉडल, जो यहाँ नहीं होगा, वो भी कहाँ होगा, सिक्योरिटी एनालिसिस के साथ साथ होगा, वहां डाल रखा मैंने, इस बार मैं वहीं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। कल मिलते हैं CAPM। Thank you so much, bye bye.